हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut Learn and Fun पर। एंड आज हम एक जो चैप्टर है that is evolution, उसका पूरा का पूरा वन शॉट डिस्कस करने जा रहे हैं। एंड प्लीज़ uh, अब आप यहाँ पे आ ही गए हैं, इस वीडियो तक पहुँच ही गए हैं, तो कोशिश करिएगा कि इसको पूरा देखें। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और एग्जाम में इसके ऊपर डेफिनेटली क्वेश्चंस बनते हैं। वेटेज भी इसका अच्छा खासा है, तो एग्जाम में यहाँ से इस चैप्टर से कम से कम दो से तीन क्वेश्चंस आ ही जाते हैं। ओके, एंड <clears throat> ये जो हमारा वन शॉट है या ये जो वीडियो है, it is purely क्या कहते हैं for you know educational purposes only. बहुत सारे बच्चे ऐसी क्लास में आते हैं टाइम पास करने के लिए, तो उनके लिए तो है नहीं, तो आप पहले लेफ्ट कर देना। मेरे को बस चाहिए कि जो बच्चे पढ़ने वाले हैं <clears throat> वो इस वीडियो को देखें एंड प्लीज़ एंड तक देखें। तो शुरू करते हैं और evolution के बारे में थोड़ी बहुत बात करते हैं। जो बेसिक चीज़ें होंगी, अगर आप बोर्ड्स लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए वीडियो परफेक्ट है। थोड़ा बहुत इसके अंदर मैंने एक्स्ट्रा चीज़ें भी इंक्लूड करी हैं। If by any chance कोई नीट का स्टूडेंट है, उसको अगर रिवीजन वगैरह करनी है सो वो भी यहाँ पे काम आ जाएगी। ओके, अच्छा, सो इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। अब सवाल है कि evolution है क्या, ये एवोल्यूशनरी biology है क्या? तो जब आप स्टडी करते हैं किसकी, of history of life forms on earth, उसको हम क्या कहते हैं, एवोल्यूशनरी biology कहते हैं या evolution कहते हैं। कि आप जो लाइफ फॉर्म्स है उनकी क्या हिस्ट्री रही है उसको स्टडी करना चाह रहे हैं। ठीक है, बहुत सिंपल, बहुत बेसिक। ओके, आगे बढ़ते हैं। Now to understand the changes in a flora and fauna that have occurred over millions of years on earth. अब सवाल यह है कि हम evolution पढ़ते क्यों हैं या क्या रीजन है evolution पढ़ने का? Is it something मतलब we can we can get a benefit, कोई बेनिफिट हम लोगों को मिल सकता है इससे? तो सिंपल सा लॉजिक है, एक क्यूरोसिटी होती है कि यार ठीक है, अर्थ पे जो लाइफ स्टार्ट हुई थी वो किस तरीके से हुई थी, क्या क्या over the period over the time changes आए हैं, तो उसको स्टडी करने के लिए हम लोग evolution पढ़ते हैं। ओके, बहुत बेसिक बेसिक चीजें हैं। अभी यहाँ पे कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि हम लोग इंट्रोडक्शन वाला पार्ट देख रहे हैं। ओके जी, आगे चलते हैं। Now the history of life comprises two events. सबसे पहले होता है हमारा origin of life and evolution of life. तो इस पूरे चैप्टर के अंदर हम लोग जो, जो मेन चीजें पढ़ने वाले हैं कि लाइफ का ओरिजिन कैसे हुआ है एंड उसके बाद evolution कैसे हुआ है, evolution के लिए क्या क्या थ्योरीज दी गई हैं। ओके, ये हमारे दो मेन एस्पेक्ट्स हैं इस चैप्टर के अंदर जो हम कवर करने वाले हैं एंटायर चैप्टर के अंदर। इनिशियली हम लोग कुछ थ्योरीज देखेंगे जो दी गई थी कि लाइफ का ओरिजिनेशन कैसे हुआ है। ओके, एंड उसके बाद फिर हम देखेंगे कि उनका evolution कैसे हुआ है। अच्छा, origin of life में एंड evolution ऑफ लाइफ में डिफरेंस होता है। वो क्या डिफरेंस होता है वो धीरे धीरे आप लोगों को कहीं ना कहीं आगे जैसे हम जाएंगे चैप्टर के अंदर तो आपको पता लगता रहेगा। ओके, तो सबसे पहले will start with the origin of life. अच्छा, origin of life से पहले भी एक इवेंट हुआ है, है ना। अब हम कह रहे हैं कि अर्थ के ऊपर लाइफ ओरिजिनेट कैसे हुई है, तो उससे पहले भी एक बात बनती है कि यार अर्थ का ओरिजिन कैसे हुआ है।
अर्थ का ओरिजिन जो है वो किस तरीके से हुआ है या उसके पीछे का क्या कॉन्सेप्ट है। And I believe there are many students जिनका थोड़ा सा स्पेस फिक्शन में इंटरेस्ट होता है। सो, बहुत सारे बच्चों ने साइंस फिक्शन या स्पेस फिक्शन वाली मूवीज देखी होंगी एंड उनको एक कॉन्सेप्ट पता होगा, that is big bang. Okay, big bang theory. अब ये बिग बैंग थ्योरी जो है वो किसने दी थी? हमारे एक साइंटिस्ट थे, दैट इज एबे लेमेटायर, उन्होंने दी थी। क्या बोला था इसके अंदर? बहुत ही सिंपल सी बात बोली गई थी कि यार देखो, एक सिंगल एक्सप्लोजन हुआ था, ठीक है, एंड उससे काफ़ी ज़्यादा एनर्जी रिलीज हुई थी, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी रिलीज हुई थी और उससे पूरा का पूरा अपना यूनिवर्स क्रिएट हुआ है। सबने पढ़ा है। तो जब वो एक्सप्लोजन हुआ था तो बहुत सारे कह सकते हैं डस्ट पार्टिकल्स वगैरह थे, गैसेस थी। ओवर द पीरियड वो गैसेस कंडेंस हुई एंड उससे हमारा सन बना एंड फिर धीरे धीरे करके बाकी के प्लैनेट्स बने। ये एक बिग बैंग का बेसिक सा मैंने आपको एक आइडिया दिया है कि बिग बैंग के अंदर ये बोला गया था। तो एग्जाम में क्या बिग बैंग पूछा जाता है, बिग बैंग थ्योरी क्या होती है पूछा जाता है? तो मैं कहूँगा कि हाँ पूछा जाता है, उतना फ्रिक्वेंटली नहीं पूछा जाता, बट आपको बिग बैंग थ्योरी के बारे में पता होना चाहिए। सो, यहाँ पे देखिए, there are several theories regarding the origin of universe and most accepted जो है that is big bang theory. तो बहुत सारी थ्योरीज थी, बट जो मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी है that is the big bang theory. So आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, एक सिंगल एक्सप्लोजन होता है, ठीक है, और उससे बहुत सारे अमाउंट ऑफ एनर्जी, गैसेस वगैरह रिलीज होती हैं एंड धीरे धीरे करके ये गैसेस कंडेंस होती हैं। कंडेंस होने से अपना सन बना था। जैसे आप देख सकते हैं सेंटर में आप लोगों को गैसेस का मास इकट्ठा होता हुआ दिख रहा है एंड उसके बाद उन गैसेस का मास जब कंडेंस होता है, आसपास की गैसेस का मास जब कंडेंस होता है तो उससे हमारे प्लैनेट्स वगैरह, अर्थ वगैरह, मार्स वगैरह, बाकी सारी चीजें बनती है। ओके, मैंने कोशिश करी है कि मैं थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट रहूं टू एनसीईआरटी ताकि आप लोगों को ज्यादा कंफ्यूजन ना हो। तो इस चैप्टर को हम मोस्टली एनसीईआरटी से ही करेंगे, जहां पे मेरे को लगेगा कि हाँ आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन देनी है सो वहां पे मैं आप लोगों को एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी दे दूंगा। ओके, चलो जी। So it was proposed by, sorry, हाँ जी, so it was proposed by Abbe Lemaitre. Important है, इफ इन केस आप लोगों से अगर नीट वगैरह में पूछ लिया जाए कि बिग बैंग थ्योरी किसने दी थी तो आप लोगों को पता होना चाहिए। Now it talks of single huge explosion unimaginable in physical terms. तो यहाँ पे सिंपल सी बात बोली गई थी, एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ था जिसको आप इमेजिन नहीं कर सकते हो। It is unimaginable in physical terms. आप उसको ये कंपेयर नहीं कर सकते, उसकी एनर्जी इतनी होगी, कुछ कैलकुलेट नहीं कर सकते हो, इतना अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी, कुछ भी नहीं। It is unimaginable. Okay, so वो तो हम देख ही नहीं सकते हैं और उसी से हमारा पूरा का पूरा यूनिवर्स जो है वो क्रिएट हुआ है। चलो जी, एक इंपॉर्टेंट बात है जो ये हम लोगों को पता होना चाहिए।
अक्सर हम इन दोनों टर्म्स में बड़े कंफ्यूज होते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बोला गया कि study of origin of universe. जब आप यूनिवर्स के ओरिजिन के बारे में पढ़ते हैं, किसी चीज के बनने के बारे में कि किस तरीके से ओरिजिनेट हुई है, तो उसको हम क्या कहते हैं, कॉस्मोगोनी बोलते हैं। एंड जब आप यूनिवर्स की स्टडी करते हैं कि उसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या नहीं है, तो उसको हम कॉस्मोलॉजी बोलते हैं। ठीक है, मतलब ये मैं क्यों बता रहा हूं, ये बताने का रीजन इसलिए है क्योंकि ये वाला क्वेश्चन भी अगर आप जैसे कोई मॉड्यूल वगैरह सॉल्व करते होंगे, है ना, मतलब I know बहुत सारे बच्चे जो हैं जो बड़े-बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में पढ़ते हैं, वो भी कभी-कभी यूट्यूब पे लेक्चर्स देखते हैं फॉर रिवीजन। सो <clears throat> उनके मॉड्यूल्स में क्या कहते हैं, ऐसे क्वेश्चन दे रखे होते हैं। एंड मॉड्यूल्स तो छोड़ो, क्या कहते हैं, अपना जो नीट है उसके अंदर भी एक बार ऐसा क्वेश्चन देखा था मैंने प्रीवियस ईयर में कि स्टडी ऑफ यूनिवर्स को हम क्या कहते हैं, तो बच्चों ने कॉस्मोलॉजी मार्क कर रखा था, सॉरी origin of universe को हम क्या कहते हैं, तो बच्चों ने कॉस्मोलॉजी मार्क कर रखा था, बल्कि आंसर था कॉस्मोगोनी। सो कॉस्मोगोनी के अंदर और कॉस्मोलॉजी के अंदर you have to know the difference कि ओरिजिन की बात जब होती है कि किस तरीके से ओरिजिन हुआ है, दैट इज कॉस्मोगोनी। एंड जब आप यूनिवर्स की स्टडी करते हैं कि उसके क्या-क्या एस्पेक्ट्स हैं, क्या-क्या चीजें हैं उसमें, क्या-क्या फीचर्स हैं, दैट इज अपना कॉस्मोलॉजी। ओके, नाउ अब आगे बढ़ते हैं। जो बिग बैंग थ्योरी हुई थी, देखो मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा क्योंकि बहुत बेसिक बेसिक चीजें हैं, जहां पे मुझे लगेगा कि हाँ यहाँ पे ज्यादा टाइम लेना है वहां पे टाइम मैं ले लूंगा, है ना, क्योंकि ज्यादा लंबा वन शॉट में बनाने की सोच नहीं रहा, दो से ढाई घंटे मैक्सिमम। नाउ <clears throat> अब यहाँ पे क्या बोला गया, ये इंपॉर्टेंट है, ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी का। ओके, इंपॉर्टेंट ही लिख देते हैं पैराग्राफ, क्या ही लिखने की जरूरत है, क्योंकि इसमें बिग बैंग थ्योरी का एक्सप्लेनेशन दिया गया है। The big bang theory attempts to explain us the origin of universe and study of origin of universe को क्या कहते हैं, चैट सेक्शन में बता देना। It talks of singular huge explosion unimaginable in physical terms. वो अनइमेजिनेबल है किसमें, फिजिकल टर्म्स में। ओके, द यूनिवर्स एक्सपेंडेड, अब क्या हुआ, ह्यूज एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन हुआ, यूनिवर्स एक्सपेंड हुआ। Okay, the universe expanded and hence temperature came down. आप लोगों को ये बात पता होगी, जब कोई भी चीज एक्सपेंड करती है तो उसका टेम्परेचर डाउन हो जाता है। अब इसको कैसे याद रख सकते हो, मतलब आए मतलब मेरी फिजिक्स जो है थोड़ी बहुत ठीक ठाक है, मुझे करेक्ट कर देना if I am, if I am wrong. जैसे कोई भी चीजों के बीच में, कुछ पार्टिकल्स के बीच में जब कोलिजन होता है तो कोलिजन होने की वजह से कह सकते हैं हम एनर्जी जनरेट होती है, काइनेटिक एनर्जी क्रिएट होती है, एंड बार बार इस सब्सिक्वेंट कोलिजन की वजह से उस सिस्टम के अंदर हीट प्रोड्यूस होती है, हीट जनरेट होती है। दो पार्टिकल्स बार बार आपस में कोलाइड करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, तो कोलिजन की वजह से काफी हीट जनरेट होती है, ठीक है, वाइब्रेट करने की वजह से। अब मान लो कि किसी पार्टिकल को कोलाइड करने का मौका ही नहीं मिल रहा, तो वो एनर्जी जो है जनरेट नहीं होगी या हीट जनरेट नहीं होगी। सॉर्ट ऑफ ऐसा ही कुछ लॉजिक होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा। एंड मैंने एक और चीज़ पढ़ी है कि जब गैसेस का मतलब शायद गैस लॉ आप लोगों को याद होगा, केमिस्ट्री आप लोगों की ज़्यादा अच्छी है मेरे से, है ना, चाहे biology हो या ना हो। तो गैस लॉ में भी बोला गया है कि जब कोई गैस एक्सपेंड करती है तो उसका टेम्परेचर जो है वो कम होता है। Okay, so the universe expanded, hence the temperature came down. Hydrogen and helium formed sometime later. The gases condensed. अब गैस क्या हुई? कंडेंस्ड हुई है। कैसे कंडेंस हुई है? अंदर ग्रेविटेशन फोर्स। जब ह्यूज एक्सप्लोजन हुआ था, ओके, और आस पास पास गैसेस थी, तो अब जहां पे सबसे ज्यादा गैसेस थी उन्होंने अपना ग्रेविटेशनल फोर्स जनरेट करा, क्योंकि आइंस्टाइन ने बोला था कि ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जिस्ट करता ही है। ओके, सो जहां पे सबसे ज्यादा गैसेस का मास था वहां पे क्या हुआ, ग्रेविटेशनल फोर्स एक जनरेट हुआ, एंड उस ग्रेविटेशनल फोर्स से आसपास की गैसेस भी उसके पास आई, एंड धीरे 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 और आती रही आती रही आती रही और कंडेंस होकर के हमारा क्या बन चुका है, एक कह सकते हैं मास बन चुका है। अब सन की बात कर लो तो सन क्या है हमारा, हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ है। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, hydrogen and helium form sometime later. कहने का मतलब है ये बात करने किसकी, सन की। तो लॉजिकली देखा जाए तो ये हमें बता रहा है कि सन पहले बना, बिग बैंग होने के बाद क्या बना, सन बना, ठीक है। फिर उसके बाद the gases condense under gravitational force and they form the galaxies of present day universe. In the solar system of Milky Way galaxy, Earth was supposed to have been formed 4.5 billion years back. 4.5 billion years back. तो ये अर्थ कब ओरिजिनेट हुई थी, ये वाला टाइम याद रखना है, 4.5 बिलियन ईयर्स बैक। ओके, अच्छा जी, आगे कुछ दे रखा है, there was no atmosphere on early earth. Early earth के ऊपर कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं था। जैसे कि हमको पता है कि मार्स के, सॉरी मार्स कह रहा हूं, मर्करी हो गया, वीनस के हो गया, इसके ऊपर कोई एटमॉस्फेयर नहीं है। एंड देखा जाए तो मार्स के ऊपर भी इतना कुछ खास नहीं है एटमॉस्फेयर। सो सिमिलरली कि हम कह सकते हैं कि अर्थ के ऊपर, अर्ली अर्थ के ऊपर there was no atmosphere. Okay, क्या क्या प्रेजेंट था अर्ली अर्थ पे, ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है आप लोगों से कि अर्ली अर्थ पे क्या क्या चीजें प्रेजेंट थी। So it was water vapour, methane, carbon dioxide and ammonia release from molten mass covered the surface. Important है कि अर्ली अर्थ पे हम लोगों को क्या क्या देखने को मिला था। सो वाटर वेपर्स थे, ओके जी, मीथेन था, अमोनिया एंड उसके बाद हमारा क्या है, उसके बाद हमारा CO2 है। तो ये चार चीजें इंपॉर्टेंट है, ये पता होना चाहिए। एंड आगे हम लोग एक एक्सपेरिमेंट करेंगे, दैट इज स्टैनले मिलर्स का एक्सपेरिमेंट, तो वहां पे भी ये काम आएगा। सो, इसका ध्यान रखना कि अर्ली अर्थ पे कौन कौन सी चार चीजें प्रेजेंट थी, ठीक है। अच्छा, ओजोन भी नहीं थी, तो यूवी रेडिएशंस डायरेक्टली कहां तक आ रही थी, अर्थ की सरफेस तक आ रही थी। The UV rays from the sun broken up water into hydrogen and oxygen, ठीक है। जो वेपर्स थे उसको किसमें ब्रेक करा, हाइड्रोजन के अंदर और ऑक्सीजन के अंदर। हम लोगों से एक सवाल पूछा जाता है कि क्या एटमॉस्फेयर में, अर्ली एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन प्रेजेंट थी या नहीं थी।
तो सवाल यह है कि फ्री ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं थी, सॉरी जवाब यह कि फ्री ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं थी, ऑक्सीजन प्रेजेंट थी in form of vapours, oxygen present थी in form of carbon dioxide, but free oxygen नहीं थी। बाद में यूवी रेडिएशंस ने क्या करा, जब सन बन गया बाद में उसने वेपर्स को ब्रेक किया हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अंदर, एंड लाइटर जो हाइड्रोजन थी हमारी वो बाहर निकल गई। ऑक्सीजन कंबाइन करी अमोनिया के साथ एंड वाटर के साथ, और उसने क्या बनाया, अब वाटर बनाया। पहले वाटर किस फॉर्म में था, वेपर फॉर्म में था, बट अब इस ऑक्सीजन ने कंबाइन किया अमोनिया के साथ एंड मीथेन के साथ, ठीक है, टू फॉर्म वाटर। अब वाटर किस फॉर्म में बन रहा है, लिक्विड फॉर्म में बन रहा है। So there is a difference कि पहले जो H2O प्रेजेंट था वो वेपर्स की फॉर्म में प्रेजेंट था, अब जो यहाँ पे प्रेजेंट है वो लिक्विड फॉर्म में प्रेजेंट है। CO2 एंड अदर्स बाकी सारी चीजें थी। अच्छा, the ozone layer was formed, धीरे धीरे करके आपको पता है ओजोन कैसे बनती है। जैसे मान लो O2 है, ठीक है, यहाँ पे एक और O2 का मॉलिक्यूल है, तो यूवी रेडिएशन क्या करती है, O2 के मॉलिक्यूल को ब्रेक करती है किसमें, एटम में, ठीक है। तो यहाँ पे सिंगल एटम्स ऑफ मैंने ऑक्सीजन दिखा दिए। अब ये O2 के साथ सिंगल एटम कंबाइन करता है एंड इट फॉर्म्स O3, और इसके साथ भी दूसरा ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल कंबाइन करेगा and it will form O3, और ये हमारा क्या होता है, ओजोन होता है। So this is how ozone is formed. जैसे ऑक्सीजन बनी या जैसे ही यूवी रेडिएशंस ने वाटर को स्प्लिट करा हाइड्रोजन के अंदर और ऑक्सीजन के अंदर, तो धीरे धीरे करके हमारा पहले वाटर मॉलिक्यूल बना, ठीक है, लिक्विड वाला, एंड उसके बाद ओजोन का बनना भी शुरू हो गया। ओके, अब जो हमारा बना था, अब वो जो सॉरी जो वेपर्स वगैरह थे या जो भी वाटर वगैरह था, so as it cooled the water vapours जो थे हमारे fell as rain to fill depressions and form ocean. Life appeared कब? 500 million years after formation of earth, या ऑलमोस्ट कह सकते हैं 4 बिलियन ईयर बैक। तो 500 मिलियन साल बाद अर्थ कब ओरिजिनेट हुई थी? अर्थ हमारी ओरिजिनेट हुई थी 4.5 बिलियन ईयर्स पहले। ओके, और ये क्या कह रहा है, पांच, 500 मिलियन बाद, ठीक है, 500 मिलियन साल बाद अर्थ पे लाइफ आई है, या कह सकते हैं हम 4 billion years back, years back जो था लाइफ ओरिजिनेट हुई थी। कैसे ओरिजिनेट हुई थी वो अभी हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन ये सारी बातें आप लोगों को बिग बैंग के अंदर मेंशन करनी पड़ेगी। क्या क्या मेंशन करना पड़ेगा? सबसे पहले एक सिंगल ह्यूज एक्सप्लोजन हुआ था of unimaginable, uh, unimaginable in physical terms. उसके बाद यूनिवर्स एक्सपेंड हुई, एक्सपेंड हुई तो टेम्परेचर कूल डाउन हुआ, ठीक है, हाइड्रोजन और हीलियम बाद में बनी। Under the gravitational force gases जो थी हमारी वो कह सकते हैं कंडेंस हुई, उन्होंने क्या बनाया, present day galaxies and planets बनाए। सोलर सिस्टम में अर्थ जो थी हमारी वो कब बनी है, 4.5 बिलियन ईयर्स बैक बनी है।
ओके, अर्ली अर्थ पे देयर वाज नो एटमॉस्फेयर, कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं था। क्या क्या चीजें प्रेजेंट थी? Water vapour, methane, carbon dioxide and ammonia present था। एंड अब हुआ क्या, यूवी रेडिएशंस ने ब्रेक करा किसको? वाटर वेपर को हाइड्रोजन के अंदर और ऑक्सीजन के अंदर। हाइड्रोजन लाइटर था तो वो एस्केप कर गया, ऑक्सीजन जो था हमारा वो कंबाइन करा अमोनिया के साथ और मीथेन के साथ और बनाया वाटर, ठीक है। अच्छा, वाटर भी बनाया, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह भी बनाया, ऑलरेडी पहले भी था लेकिन और भी बनाया। ओजोन लेयर जो थी बाद में बनी, कैसे बनी मैंने आप लोगों को ऊपर दिखाया। ओके, एज इट कूल्ड, जैसे जैसे टेम्परेचर कम हुआ, जो वेपर्स थे वो कंडेंस होके फॉल करे एज रेन एंड उन्होंने डिप्रेशंस को फिल करा और ओशंस बनाए, ठीक है। लास्ट में क्या बोला गया है कि जो लाइफ आई थी अर्थ के ऊपर, इट वाज आफ्टर, मतलब कह सकते हैं 500 millions after formation of earth, यानी कि 4.5 बिलियन पे अर्थ अगर बनी है तो 500 मिलियन बाद लाइफ आई थी, और we can say 4 billion years back पहले लाइफ आई थी। ओके, आई होप यहां तक सारी की सारी बात क्लियर है और इसी के साथ हम चलते हैं आगे। नाउ अब यहां पे हम लोगों ने ये तो देख लिया कि ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स किस तरीके से हुआ है। Now will talk about the origin of life, कि लाइफ का ओरिजिन किस तरीके से हुआ है। अब देखो, origin of life को लेकर के लोगों के अलग-अलग कॉन्सेप्ट थे, क्या-क्या कॉन्सेप्ट थे उसके बारे में बात करेंगे। बट जैसे अभी हम लोगों ने बोला कि जो अर्थ पे लाइफ है वो कब ओरिजिनेट हुई है, 4 बिलियन साल पहले, और वी कैन से 500 मिलियन साल बाद आफ्टर बिग बैंग, या आफ्टर, सॉरी बिग बैंग कह रहा हूं, आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ अर्थ, है ना, सॉरी। सो 500 साल, 500 मिलियन साल बाद आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ अर्थ। अब एक बेसिक थ्योरी जो है, देखो कुछ भी चीज ना याद करने की जरूरत नहीं होती है। एक बेसिक थ्योरी क्या कहती है जो हम लोगों ने पढ़ा है, कीपिंग असाइड के कहते हैं, अब इस पे थोड़ा रिलीजियस मुद्दा ना लेकर के आए, हम लोग पढ़ते हैं कि जैसे अगर हिंदू धर्म की बात करें या हिंदू रिलीजन में बात करें कि ब्रह्मा जी ने यूनिवर्स बनाई है, शिव जी, विष्णु जी, ये भगवान जी हैं, इन्होंने सभी को बनाया है। बाइबल की बात करें तो उस वहाँ पे क्रिश्चियन वगैरह, क्रिश्चियनिटी वगैरह या जीसस वगैरह को लेकर के बात होती है। एंड मुस्लिम्स की बात करें तो वहाँ पे अल्लाह की बात होती है। ऐसे अलग-अलग रिलीजन्स के अंदर अलग-अलग कह सकते हैं मतलब सुपर गॉड्स को बोला गया कि इन्होंने अर्थ क्रिएट करी है। उसी तरीके से यहाँ पे बहुत सारी थ्योरीज दी गई थी, बट बीइंग अभी प्रेजेंटली, मतलब ऐसा नहीं कि मैं भगवान पे भरोसा नहीं करता, but presently being a bio teacher या presently being a science student, मैं आपको साइंस का एक्सपेक्ट बताना चाहूंगा कि साइंस ने किस तरीके से देखा कि दुनिया का फॉर्मेशन कैसे हुआ। एंड जाहिर सी बात है कि सारी की सारी हम लोग लॉजिकल चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं साइंस में, तो यहाँ पे भी लॉजिकल चीज़ें ही दी गई थी। बट उससे पहले और क्या-क्या थ्योरीज आई थी वो देख लेते हैं। जैसे अभी मैं बात कर रहा था जिसके बारे में कि हम सोचते हैं कि भगवान ने दुनिया बनाई है, इन्होंने दुनिया बनाई है, ये भी एक थ्योरी थी, that was theory of natural creation, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पेशल क्रिएशन या नेचुरल क्रिएशन बोल सकते हैं, थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन ये दी गई थी। इसमें बोला गया था, क्या कहते हैं कि जो अर्थ है, ओके, या अर्थ के ऊपर जो लोग हैं, it was created by some supernatural power और सुपर नेचुरल गॉड।
थ्योरी ऑफ स्पॉन्टेनियस क्रिएशन था हमारा, इसके बारे में भी बात करेंगे। थ्योरी ऑफ पेनस्पर्मिया और कॉस्मोजोइक थ्योरी और spore theory, and modern theory of Oparin Haldane या theory of origin of life, ठीक है। सो ये चार थ्योरीज हम लोगों के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, इनको हम लोगों को पढ़ना है। एंड इन चारों में से भी सबसे ज्यादा जो पूछी जाने वाली होती है दैट इज मॉडर्न थ्योरी और Oparin Haldane theory of origin of life. ये लास्ट वाली जो थ्योरी है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो जो थ्योरी है लास्ट वाली, it is most widely widely sorry accepted. Okay, चलो जी, तो बिना टाइम वेस्ट करे सबसे पहले आते हैं थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन के ऊपर। यहाँ पे क्या बोला गया था, इस थ्योरी के सबसे ग्रेट सपोर्टर जो थे वॉज फादर सोराज। इन्होंने क्या बोला, according to this theory life created by some supernatural power. Okay, according to Bible the first man Adam and Eve and the first woman Eve was created by God. According to Hindu mythology the world created by God Brahma and the first man was Manu and first woman was Shraddha. अब देखो, मतलब थोड़ा सा जान के हैरानी होगी, आई कैन रिमेंबर कि ये जो लाइन आप लोगों को दिख रही है ना कि फर्स्ट मैन जो था एंड फर्स्ट वुमेन जो था, तो वुमेन मनु एंड यहाँ पे वुमेन का sorry man Manu and women का नाम श्रद्धा, इसके ऊपर भी ना क्वेश्चन आया हुआ है। ओके, तो मैं ये नहीं कह रहा कि पूरी की पूरी थ्योरी पढ़ो, वैसे थ्योरी में कुछ है भी नहीं, बट कम से कम नाम देख लेना। एडम एंड ईव सबको याद रहता है, बहुत टाइम से पढ़ते भी हैं हम लोग। मनु एंड श्रद्धा का नाम याद रखना, अकॉर्डिंग टू हिंदू मिथोलॉजी क्या नाम दिए गए थे तो वो याद रखना है। ओके, मतलब मैंने देखा था नीट में पूछा गया था और या मैंने किसी मॉड्यूल में, लेकिन इसका क्वेश्चन तो मैंने देखा है। ओके, अच्छा, while Muslim believes Allah as a creator of life, special creation theory lacks scientific evidence on account of which it is not accepted. तो जाहिर सी बात है कि इस थ्योरी का कोई भी साइंटिफिक बेस नहीं था एंड इस वजह से उसको एक्सेप्ट नहीं किया गया। नेक्स्ट हमारी क्या है, थ्योरी ऑफ स्पॉन्टेनियस जनरेशन। अब ये थोड़ी मतलब अटपटी सी थ्योरी थी, इसको हम ए बायोजेनेसिस भी कहते हैं या ऑटोबायोजेनेसिस भी कहते हैं। ऑटोबायोजेनेसिस आप लोगों को काफी ज्यादा हेल्प करेगा इस थ्योरी को समझने में, एक ही वर्ड से पूरी की पूरी थ्योरी याद हो जाएगी। ऑटो का मतलब खुद से, बायो का मतलब लाइफ, जेनेसिस का मतलब सिंथेसिस, खत्म, इतना ही था। biology आसान है अगर प्यार से पढ़ाया जाए, अगर हमारे तरीके से पढ़ाया जाए। मैंने क्या बोला, ऑटो का मतलब सेल्फ, ओके, या ऑटोमेटिक है ना, खुद से। अच्छा, बायो का मतलब लाइफ, जेनेसिस का मतलब फॉर्मेशन या सिंथेसिस कह सकते हैं, फॉर्मेशन और वी कैन से सिंथेसिस।
ये हो गया आपका ऑटोबायोजेनेसिस और थ्योरी ऑफ हमारा स्पॉन्टेनियस जनरेशन। इस थ्योरी में बोला गया कि भाई देखो ऐसे बात है कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो अपने आप बने हैं फ्रॉम नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स। तो ये तो कोई पॉइंट ही नहीं हुआ। नॉन लिविंग थिंग्स से ओरिजिनेट हुई है क्या, लिविंग थिंग्स स्पॉन्टेनियस मैनर में, यानी कि अपने आप ऐसी अपनी मर्जी से ही। तो अब जैसे उन्होंने बोला कि कुछ एग्जांपल्स दिए थे कि मड के अंदर फ्रॉग्स अपने आप ही आ जाते हैं, वो एक स्पॉन्टेनियस जनरेशन का एग्जांपल है, बट इसका भी कोई साइंटिफिक बेस था नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं थ्योरी स्टेट्स कि लाइफ ओरिजिनेट हुई है किससे, from non living things in spontaneous matter. Again very logical. Greek philosophers Thales and Anaximander, Xenophanes या एम्फिडोकल्स, प्लेटो, पाल्टो, सॉरी प्लेटो ये ना, हाँ प्लेटो था, सॉरी, एरिस्टोटल एक्सेट्रा, इन सबने माना था कि हाँ यार ये थ्योरी थोड़ी ठीक है, बट इट्स मतलब इलॉजिकल, ठीक है। It was believed that at that mud of Nile could give rise to frogs, toad, snake, mice, ये मानते थे, बट ये मतलब कोई साइंटिफिक बेस था नहीं, इसलिए क्या कहते हैं ये वो हो गई। एंड, uh, इस थ्योरी को ना डिसअप्रूव करने के लिए हमारे एक साइंटिस्ट थे, आप लोगों ने उनका नाम सुना होगा बहुत बारी, लुइस पैस्चर। तो लुइस पैस्चर ने इसको डिसअप्रूव भी कर दिया था। क्या स्पेलिंग होती है यार, आरी, देख लेना स्पेलिंग जो भी है, मेरे को याद नहीं आ रही है। तो लुइस ने इस अप्रूव थ्योरी को अप्रूव भी, डिसअप्रूव भी कर दिया था। तो पैस्चर ने बोला, पैस्चर ने करा था एक बायोजेनेसिस थ्योरी। बायोजेनेसिस का मतलब क्या है, देखो ए बायोजेनेसिस का मतलब था ऑटोबायोजेनेसिस, यानी कि खुद से ही बन रही है लाइफ। बायोजेनेसिस का मतलब कि ऐसा नहीं है, जो लाइफ है वो ओरिजिनेट होगी किससे, या आप कह सकते हैं कि लिविंग मैटर ही, लिविंग मैटर ही give rise to new living things या न्यू लिविंग मैटर। आप सिंपल सी बात यहाँ पे बोली गई थी बाय लुइस पैस्चर कि भाई देखो ऐसा नहीं है, आप कह रहे हो कि नॉन लिविंग थिंग्स से लिविंग थिंग्स बन जाएगी, आप गलत कह रहे हो। अगर आप ये कहते हैं कि लिविंग थिंग्स से लिविंग थिंग्स बन जाएंगी तो मैं एक बारी को मान लेता। जैसे कि बोला गया था, आ, एक सेल थ्योरी हम लोग पढ़ते हैं, तो सेल थ्योरी के अंदर एक पॉइंट था ना, ओमनिस सेलुला ई सेलुला, कि सेल्स जो होते हैं they arise from pre existing cells. उसी तरीके से लिविंग थिंग्स जो होती हैं या लिविंग बींग्स जो होते हैं they arise from pre existing living beings. ये इनकी थ्योरी थी। अब इसको, अ, प्रूव करने के लिए इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट करा था, इसको हम स्वान नेक एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं। इन्होंने यहाँ पे देखो क्या करा था, broth in flask is boiled to kill pre existing micro organisms. तो यहाँ पे ब्रॉथ था, ब्रॉथ असल में इसके अंदर कह सकते हो कोई लिविंग मैटर लिया गया था, ओके। इस लिविंग मैटर को क्या करा गया, हीट किया गया, एंड मतलब हीट करने के बाद इसके अंदर जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स थे वो मर गए थे।
इस फ्लास्क का नेक अगर देखोगे तो स्वान शेप्ड है, इसका क्या है साइज, स्वान शेप्ड है, ठीक है। अब हुआ क्या, इसके अंदर जब हम लोगों ने हीट करा, मान लो कोई ब्रॉथ का मतलब ही मान लीजिए इसके अंदर कोई लिविंग मैटर है, कोई भी लिविंग टिश्यू वगैरह है, आपने उसको हीट करके क्या कर दिया, स्टेराइल कर दिया, किल कर दिया, ठीक है। As broth cools down condensing water collects होता है, जैसे जब ब्रॉथ ठंडा होगा तो क्या हुआ, वाटर कलेक्ट हुआ यहाँ पे, है ना, क्योंकि जाहिर सी बात है वेपर्स वगैरह निकल रहे हैं, यहाँ पे वाटर कलेक्ट हुआ, तो अब उससे क्या हुआ कि कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अंदर नहीं घुस पाएगा, तो यहाँ पे हम लोगों को कोई भी ग्रोथ देखने को नहीं मिली है, कोई भी नए माइक्रोब की ग्रोथ देखने को नहीं मिली। ओके, अब इन्होंने क्या करा, अब देखो इस वाटर से सिर्फ और सिर्फ मैं अगर कहूं तो एयर थोड़ी बहुत पास हो भी जाएगी डिफ्यूजन वगैरह के थ्रू, क्योंकि गैस वाटर से पास होकर के तो चली भी जाएगी, लेकिन कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं जा पाएगा। तो यहाँ पे अभी अंदर की कंडीशंस एकदम कैसी है, सेपरेटेड है फ्रॉम द एक्सटर्नल कंडीशंस। अब इन्होंने क्या करा, इस स्वान नेक को यहाँ से ब्रेक कर दिया, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको ब्रेक कर दिया है। अब हमारा फ्लास्क ओपन है, तो जैसे ही फ्लास्क ओपन है, ये देखिए, if neck is broken outside air can carry micro organisms into broth. तो अब यहाँ से माइक्रो ऑर्गेनिज्म अंदर जाएंगे एंड अंदर ऑलरेडी हमारा क्या प्रेजेंट था, लिविंग टिश्यू वगैरह प्रेजेंट था, ठीक है, और उसके ऊपर हमने क्या देखा, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो करना चालू कर गए। तो एक नीचे लिविंग मैटर था, उस वजह से हमारा क्या हुआ है, नया लिविंग मैटर जनरेट हुआ है, या उसके ऊपर हमारे नए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो करे हैं। अगर वो नहीं होता तो शायद ऐसा ग्रोथ नहीं देखने को मिलता। एंड कहा जाता है कि मतलब इसमें मीट लिया था उन्होंने तो उसके साथ एक्सपेरिमेंट करा था, यहाँ पे ब्रॉथ मेंशन कर दिया, बट कोई बात नहीं, बस एक्सपेरिमेंट का लॉजिक समझिए कि वो कहना क्या चाह रहे हैं। एग्जाम में मतलब अगर पूछेगा तो आप ये लिख करके आ सकते हैं, आपके नंबर नहीं कटेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसका कंक्लूजन भी दे रखा है, देखो cells can only arise from pre existing cells, so pre existing cells से ही नए सेल्स बन सकते हैं, सिंपल सी बात बोली गई थी। ओके, अब आगे की तरफ चलते हैं। ये हमारा जो एक्सपेरिमेंट था ये डिसअप्रूव करता है किसको, ए बायोजेनेसिस थ्योरी को। इसको उसने क्या करा, डिसअप्रूव कर दिया। एंड उसके बाद हमारी जो नेक्स्ट थ्योरी आई वो थी मॉडर्न थ्योरी ऑफ evolution. यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इस कंटेनर में क्या किया गया है क्या नहीं किया गया, एक बार देख लेते हैं। तो एक कंटेनर है, है ना, पास्चर की स्पेलिंग मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या कर रखा है, एक मीट का पीस ले रखा है, इसको ओपन कर रखा है। अब इस मीट के पीस को जब ओपन रखा तो यहाँ पे थोड़े टाइम बाद क्या देखा कि मैगेट्स जो थे, छोटे छोटे कीड़े जो थे यहाँ पे वो ग्रो कर रहे थे, लार्वास वगैरह यहाँ पे देखने को मिले, वो ग्रो कर रहे थे। जब इस कंटेनर को पूरा का पूरा सील कर दिया तो उसके अंदर बाहर से कोई एयर नहीं जा रही थी, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं जा रहा था, तो वहां पे कुछ नहीं हुआ। एंड यहाँ पे हमने क्या देखा, जब इसको हमने कवर करा था किससे, एक कह सकते हो उस तरीके का पेपर आता है जो उसको पट्टी नहीं करते हाथ पे, तो उसमें क्या होता है कि थोड़ा स्पेसेस वगैरह होते हैं, ठीक है, एयर वगैरह माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वगैरह ऊपर नीचे पास हो सकते हैं। तो यहाँ पे देखो गॉस कवर्ड कंटेनर ने no formation of maggots in meat, तो गॉस कवर्ड भी कर रखा था तो उसके ऊपर देखो फॉर्मेशन नहीं हुआ है क्योंकि वहां तक नहीं पहुंच पा रहे हैं ये। हाँ, यहाँ पे हमारे जो है मतलब बेसिकली कह सकते हो थोड़ा मॉइस्चर वगैरह से कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वगैरह होंगे तो यहाँ पे मैगट्स वगैरह ऊपर की तरफ दिख रहे थे, बट मीट एकदम सेफ है। तो लाइफ जो है वो हमारी ओरिजिनेट करती ही है किसके ऊपर, लिविंग मैटर के ऊपर, या लिविंग मैटर से ही एक नया लिविंग मैटर जनरेट किया जा सकता है। तो स्पॉन्टेनियस क्रिएशन की जो थ्योरी थी वो तो पूरी की पूरी फालतू थी और बेकार थी, तो उसको भी यहाँ पे क्या कर दिया गया, डिसअप्रूव कर दिया गया। नेक्स्ट हमारी थ्योरी है theory of panspermia, cosmozoic theory और स्पोर थ्योरी। अब जिस साइंटिस्ट ने ये थ्योरी दी थी वो काफ़ी ना वैसे थे, मतलब मेरे को लगता है कि उनको काफ़ी स्पेस से प्यार था या एलियन वगैरह पे काफ़ी बिलीव करते थे। उन्होंने क्या बोला कि भाई देखो हम इस यूनिवर्स पे एग्जिस्ट करते नहीं थे। एंड एक बारी को मेरे को थोड़ा सा ना ये वाला पार्ट इंटरेस्टिंग लगा था। इन्होंने बोला कि यार हम तो यूनिवर्स पे थे ही नहीं, हम लोगों को दूसरी यूनिवर्स से भेजा गया है, ठीक है, और हमको भेजा गया किसकी फॉर्म में, स्पोर्स की फॉर्म में। तो एक एस्ट्रॉइड टकराया था, वो एस्ट्रॉइड टकराया और उसके ऊपर कुछ स्पोर्स वगैरह थे, मतलब वो स्पोर्स धीरे धीरे करके ग्रो करे, ग्रो करने के बाद वो इवॉल्व हुए, इवॉल्व होने के बाद प्रेजेंट डे और मतलब जो भी लाइफ थी वो मिली। अब मुझे नहीं पता यहाँ पे कितने सारे बच्चे जो हैं वो मार्वल कॉमिक्स के फ़ैन हैं, लेकिन अगर आपने एक मूवी देखी होगी जो काफ़ी लेटेस्ट आई है, that is Guardians of Galaxy volume three I guess, तो उसमें दिखाया गया है कि एक हमारा ऐसी कोई साइंटिस्ट होता है तो वो मतलब प्लैनेट्स को ढूंढता है, खाली प्लैनेट्स को ढूंढता है एंड वहाँ पे जाता है और वहाँ पे जा कर के लोगों को मतलब एक्सपेरिमेंटली क्रिएट करता है और दुनिया एक तरीके से बसाता है। अगर क्या कहते हैं उसको लगता है कि हाँ लोग अच्छे हैं तो उस यूनिवर्स को ऐसे मतलब उस अर्थ को या उस प्लैनेट को लो, उस प्लैनेट को ऐसे रहने देता है। उसको अगर लगता है कि नहीं यहाँ के लोग ठीक नहीं है तो उस प्लैनेट को डिस्ट्रॉय कर देता है, फिर एक्सपेरिमेंट करता है और कुछ अच्छे ह्यूमन बींग्स बनाने की, अच्छे स्पीसीज बनाने की कोशिश करता है और नए प्लैनेट पे जाके उनको वहाँ पे इनहेबिट करने का चांस देता है। तो ये मैंने मतलब आप देखेंगे अगर वो मूवी तो वहाँ पे आपको दिखेगा। तो वहाँ पे क्या हो रहा है कि एक ही पर्सन है एंड वो एक अलग अलग प्लैनेट्स को जाके इनहेबिटेट कर रहा है। तो कहीं ना कहीं सॉर्ट ऑफ पैनस्पर्मिया थ्योरी जो थी, कॉस्मोजोइक थ्योरी जो थी, उससे रिलेटेड कह सकते हैं कि एस्ट्रॉइड के थ्रू या किसी चीज़ के थ्रू हमारे पास अर्थ पे स्पोर्स आए, वो स्पोर्स ग्रो करे एंड धीरे धीरे दे इवॉल्व। ओके, सो अरेनियस ने पोस्टुलेट करी थी पैनस्पर्मिया थ्योरी।
Stated that organisms existed throughout the universe and their spores etcetera, कि ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं थ्रू आउट द यूनिवर्स एग्जिस्ट करते हैं और उनके स्पोर्स वगैरह एग्जिस्ट करते हैं। Could freely travel to space from one star to other. अब ऐसा नहीं कि खुद उड़ के जाएंगे, क्योंकि हम प्लांट के अंदर पढ़ते हैं कि स्पोर्स जो है विंड के थ्रू क्या कहते हैं चले जाते हैं। अब हमारा स्पेस के अंदर तो वैक्यूम है पूरा, वहां पर थोड़ी ना विंड है, तो स्पोर्स ऐसे थोड़ी ना कि एक प्लानट से उड़ के दूसरे प्लानट पर आ जाए, आ जाएंगे। तो जाहिर सी बात है कि उन्होंने बोला था कि they can travel through one, कह सकते हैं स्टार टू अदर, किसके थ्रू, आइदर थ्रू एस्ट्रॉइड्स या मीटियोर्स वगैरह, उनके थ्रू क्या कहते हैं वो ट्रैवल कर जाते हैं। एंड जब टकराते हैं मीटियोर्स वगैरह, अर्थ वगैरह, सॉरी एस्ट्रॉइड्स वगैरह या कोई स्टारशिप्स भी कह सकते हो, तो वहां पे वो डिपॉजिट हो जाते हैं and they grow. Okay, so panspermia theory भी कुछ खास नहीं थी। अब यहां से हमारा ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है वो स्टार्ट हो रहा है। दो साइंटिस्ट थे, Oparin of Russia and Haldane of England. Haldane of England, इन्होंने प्रपोज करी सबसे पहले क्या, that life could have come from pre existing non living organic molecules. There is a difference between abiogenesis and modern theory of evolution. यहां पे क्या बोला है कि नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स से लाइफ बनी है। उन्होंने क्या बोला था, नॉन लिविंग मैटर से लिविंग मैटर बना है। इन्होंने बोला है बस हाँ पॉसिबली हो सकता है कि जो लाइफ है वो ओरिजिनेट हुई है किससे, from pre existing non living organic molecule, जैसे कि आरएनए हो गया, प्रोटीन हो गया। अब सवाल है कि ये आरएनए प्रोटीन बना कैसे या आया कैसे, ओके, उसके बारे में भी बात करते हैं। And that the formation of life was preceded by chemical evolution, that is formation of diverse organic molecules from inorganic constituents. तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि जो हमारे ओपरेन और हेल्डेन थे, इन्होंने केमिकल evolution ऑफ थ्योरी दी थी या केमिकल थ्योरी ऑफ evolution दी थी, है ना। केमिकल evolution के बारे में इन्होंने बात करी थी कि भाई देखो सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस बने, उससे धीरे धीरे करके हमारी जो लाइफ है वो ओरिजिनेट हुई। देखो लेकिन ना एक बात बता दूं मैं, इन्होंने अभी एक्सपेरिमेंट करा था उसके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। लेकिन अभी हम एनसीईआरटी के अंदर ही एक लाइन पढ़ेंगे कि पहले सेल्फ रेप्लिकेटिंग, सेल्फ रेप्लिकेटिंग यानी कि खुद से डिवाइड होने वाले ऑर्गेनिजम्स के बारे में पता नहीं लगा पाए हैं हम, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। मतलब मुझे नहीं पता अभी कितनी रिसर्च हो गई है कितनी नहीं हुई है, बट हम लोगों को नहीं पता लगा है कि पहला सेल्फ रेप्लिकेटिंग ऑर्गेनिज्म जो है वो कैसे बना या कैसे किया उसने रेप्लिकेट। ओके, अब यहां पे देखते हैं नाउ सो एक बार फिर से देख लेते हैं। Oparin of Russia and Haldane of England ने क्या प्रपोज करा? That life could have originated from pre existing non living organic molecules, okay, and formation of life proceeded by the chemical evolution, that is formation of diverse organic molecules from inorganic constituents. So यहाँ पे बोला है नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से लाइफ बनी है, बट ये नॉन लिविंग ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स किससे बने हैं, यानी कि ये आरएनए और प्रोटीन्स किससे बने हैं, ये बने हैं इनऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूएंट से। अब इसको प्रूव करने के लिए, ओपरेन और हेल्डेन की थ्योरी को प्रूव करने के लिए एक हमारे भाई साहब आए, उन्होंने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, ठीक है। दैट वाज दो थे असल में, मिलर एंड यूरे थे, तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट करा था। यहाँ पे सिर्फ मिलर का नाम दे रखा है, तो स्टैनले मिलर, मिलर एंड यूरे दोनों थे, तो यहाँ पे सिर्फ मिलर का नाम दे रखा है, कोई बात नहीं। तो मिलर ने करा एक एक्सपेरिमेंट। क्या करा इन्होंने एक्सपेरिमेंट में? The condition on earth were high temperature. Earth पे अगर मैं बात करूं अर्ली एटमॉस्फेयर में, सॉरी अर्ली एटमॉस्फेयर तो था ही नहीं, अर्थ पे अगर मैं अर्ली कंडीशंस की बात करूं तो टेम्परेचर काफी हाई था। कितना हाई था? अप्रॉक्सीमेटली 800 डिग्री सेल्सियस के आसपास था। ओके, वॉल्केनिक स्टॉर्म्स थे, रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर था। रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि अर्थ का एटमॉस्फेयर पहले कैसा था, है ना, रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर था। एंड यहाँ पे क्या प्रेजेंट था? मीथेन, अमोनिया और वाटर वेपर्स थे, हाइड्रोजन था, ठीक है। An American scientist created similar conditions in laboratory. अब मिलर ने क्या करा, जो अर्ली अर्थ कंडीशन थी वैसी सिमिलर कंडीशंस क्रिएट करी कहां पे, लेबोरेटरी में। अच्छा जी, अब ही created electric discharge in a closed flask. अभी दिखाएंगे डायग्राम, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लोज्ड फ्लास्क है, इसके अंदर इन्होंने इलेक्ट्रिसिटी वाला फील देने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए इलेक्ट्रोड्स का यूज किया था। अच्छा, एंड यहाँ पे मीथेन यूज करी थी, हाइड्रोजन यूज करी थी, अमोनिया यूज करे थे और वाटर वेपर यूज करे थे। ये सारी की सारी चीजें प्रेजेंट थी अर्ली अर्ली अर्थ एटमॉस्फेयर में। एंड टेम्परेचर कितना था? 800 डिग्री सेल्सियस के आसपास था। तो उन्होंने सारी चीजें वैसी क्रिएट करी, सारी चीजें वैसी क्रिएट करी। अब जब क्रिएट करी, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बॉइलिंग वाटर है तो उसकी हेल्प से वेपर्स वगैरह जनरेट करे, ठीक है। यहाँ पे देखो गैसेज हैं, मीथेन, अमोनिया, वेपर्स, हाइड्रोजन और टेम्परेचर वगैरह भी बना रखा था। और यहाँ पे सब कुछ होने के बाद अब यहाँ पे देखो वाटर इन वाटर आउट, जब यहाँ पे सब कुछ हो रहा था, जो भी रिएक्शंस हो रही थी, उसके बाद यहाँ पे एक कंडेंसर लगा रखा है, यहाँ से ठंडा पानी पास हो रहा था, तो जब गैसेस नीचे आ रही थी तो वो कंडेंस होकर के वाटर के ड्रॉपलेट्स में यहाँ पे इकट्ठी हो रही थी, यहाँ पे कलेक्ट हो रही थी। अब यहाँ से जब इन्होंने सैंपल लिया, यहाँ से जब इन्होंने सैंपल लिया तो इनको यहाँ पे क्या मिला, अमाइनो एसिड्स मिले। यहाँ पे देखिए, ही observe formation of amino acids.
Okay, in similar experiments others observed formation of sugars, N2 bases, nitrogen bases, pigments and fats. So जब इन्होंने करा था तो उनको अमाइनो एसिड्स मिले, एंड सिमिलर एक्सपेरिमेंट्स में बाकी लोगों ने भी जब करा था तो उनको क्या मिला, शुगर्स मिले, नाइट्रोजन बेस मिले, पिगमेंट्स मिले, फैट्स मिले। Okay, analysis of meteorite content also revealed similar compound indicating that similar process जो है are occurring elsewhere in space. ये एक बहुत छोटी सी लाइन है बट बहुत फैसिनेटिंग सी लाइन है कि जब मीटियोर का एनालिसिस किया गया तो सिमिलर प्रोडक्ट्स वहां पे मिले या सिमिलर कंपाउंड्स वहां पे मिले। इससे क्या पता लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो प्रोसेस है सिर्फ अर्थ पे ही नहीं और भी जगह चल रही है, और अगर चल रही है तो यानी कि वहां पे भी लाइफ पॉसिबल है। So we are not alone in universe, that is for sure. और ये अभी से नहीं श्योरिटी है मेरे ख्याल से, अगर हम ये कह रहे हैं कि हम एक ब्रह्मांड का छोटा सा हिस्सा है, अगर हम यूनिवर्स की बात करें तो इट इज ऑलवेज एक्सपेंडिंग, ठीक है। हमारा जो गैलेक्सी है या मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर हमारा सोलर सिस्टम जो है वो छोटा सा पार्ट है। ओके, हमारे सबसे पास की गैलेक्सी आई गेस उसका नाम अल्फा सेंचुरी है, तो सबसे पास गैलेक्सी जो है हमारी, तो मुझे लगता है कि हम वहाँ तक पहुँचे नहीं है शायद अभी तक, है ना। मुझे लगता है कि यहाँ भी नहीं, अगर हम वहाँ तक भी पहुँच जाएँ तो वहाँ पे भी हम लोगों को कोई ना कोई लाइफ का सिग्नल मिलेगा ही मिलेगा। क्योंकि मैंने, मतलब मैंने क्या मतलब एक थ्योरी देखी थी या पढ़ी थी कि हर सोलर सिस्टम में, मोस्टली हर एक सोलर सिस्टम के अंदर एक प्लैनेट ऐसा होता है जो कि हैबिटेबल होता है, क्योंकि उसका देखो हैबिटेबल जो होता है प्लैनेट, उसका जो भी मतलब कि वो है या नहीं है किस पे डिपेंड करता है, distance from the sun. Earth habitable है क्योंकि अर्थ का डिस्टेंस सन से एकदम परफेक्ट अमाउंट पे है कि ग्रेविटी वगैरह सब कुछ बढ़िया है, टेम्परेचर वगैरह सब कुछ बढ़िया है, एटमॉस्फेयर क्रिएट हो चुका है, सब कुछ अच्छे तरीके से, तो वो हैबिटेबल है। हो सकता है आने वाले टाइम पे अर्थ हैबिटेबल ना रहे लेकिन मार्स बन जाए, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि मार्स उस पोजीशन पे आ जाए कि मार्स हैबिटेबल है। सिमिलर थिंग हर सोलर सिस्टम में कुछ ना कुछ ऐसे प्लैनेट्स होते हैं जिनके हैबिटेबल होने के चांसेस होते हैं। ओके, एंड ठीक है वहाँ पे हो सकता है शायद हम सर्वाइव ना कर पाए, लेकिन वहाँ पे अगर केमिकल evolution हुआ है तो शायद वहाँ पे ऐसे ऑर्गेनिजम्स बने होंगे जो उस हैबिटेट में सर्वाइव कर पा रहे हों, क्योंकि अकॉर्डिंग टू डार्विन ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो अडेप्ट करते हैं अपने इन्वायरमेंट में। तो हो सकता है कि वहाँ पे जो ऑर्गेनिजम्स बने होंगे, वहाँ पे जो सारी चीज़ें बनी होंगी वो ऐसी बनी होंगी जो उस एनवायरनमेंट के लिए परफेक्ट हों। हो सकता है कि वो ऑक्सीजन पे सर्वाइव ना करते हों अगर वहाँ पे ऑक्सीजन एग्जिस्ट नहीं करती है तो, ठीक है। So yes, there is definitely a possibility कि हाँ लाइफ तो एग्जिस्ट करती है elsewhere in universe also. Okay, now analysis of meteor content revealed similar compounds were indicating the similar process are occurring elsewhere in space with limited evidence. Okay, The first part of conjecture story that is chemical evolution was more और लेस एक्सेप्टेड। सिंपल सी बात बोली गई, अब छोड़ दो इसको। इसमें ये बोला कि केमिकल evolution जो था it was more और लेस एक्सेप्टेड, इसको थोड़ा सा एक्सेप्ट किया गया क्योंकि इससे परफेक्ट कोई थ्योरी थी नहीं अभी तक, या इससे अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने के लिए evolution को कोई थ्योरी थी नहीं अभी तक। ओके, नाउ अब एक बात जो एनसीईआरटी ने मेंशन नहीं करी है, यहाँ पे हम लोगों ने बोला कि मिलर को अपने एक्सपेरिमेंट के अंदर अमाइनो एसिड्स मिली थी। अब सवाल ये आता है कभी कभी, और ये आ भी रखा है कि मेरे को एक याद है नीट में क्वेश्चन पूछा गया था बहुत पहले कि which of the following amino acid is not found in Miller's experiment. अब जिस बच्चे ने एनसीईआरटी पढ़ी है वो बेचारा इस क्वेश्चन का आंसर कैसे करेगा कि which of the following amino acid is not found in Miller's experiment. अब ऑप्शन दे रखे थे क्या, यहाँ पे दे रखा था ग्लाइसिन, ठीक है, फिर alanine and third was aspartic acid, aspartic acid and fourth मान लो कि यहाँ पे दे दो कि नन। चलो जी बताओ क्या आंसर होगा। हाँ जी बताओ। यहाँ पे तो वैसे मैंने नन दे दिया तो क्वेश्चन को काफी आसान बना दिया। यहाँ पे मैं ये भी लिख सकता हूँ ग्लूटामिक एसिड। तो कौन सी अमाइनो एसिड नहीं मिली थी मिलर्स के एक्सपेरिमेंट में? और ये एक वो जो बच्चा है जो एनसीईआरटी नहीं पढ़ता, ओ सॉरी एनसीईआरटी पढ़ के गया है, वो ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएगा। हालाँकि हम कहते हैं कि अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करिए। इसलिए कहते हैं क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो एनसीईआरटी के अंदर नहीं दे रखे होते हैं, तो वो हमारे क्लियर हो जाते हैं या वो हमको प्रिपेयर करते हैं ताकि हम जो अगर एक्स्ट्रा क्वेश्चन आते हैं तो उसको भी सॉल्व कर सकें। ठीक है, सो आपको बता दूं कि ऊपर की जो तीनों अमाइनो एसिड्स लिखी है मैंने, glycine, alanine and aspartic acid, ये सारे के सारे मिलर्स के एक्सपेरिमेंट में देखने को मिली थी एंड ग्लूटामिक एसिड जो थी वो मिलर्स के एक्सपेरिमेंट में नहीं थी। तो इन तीनों अमाइनो एसिड्स को आप लोगों को याद रखना है। ओके, चलो जी बहुत बढ़िया। ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, आप लोगों से सिंपली पूछा जाता है कि एक्सप्लेन डायग्रामेटिकली मिलर्स एक्सपेरिमेंट, तो आपको पूरा वो करना पड़ेगा। ओके, सो अब यहाँ पे देखो, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था कि बहुत सारी थ्योरीज थी, बहुत सारी चीजें थी, but we have no idea about how first self replicating metabolites capsule of life arose. Self replicating कैसे लाइफ बनी थी हमें अभी तक नहीं पता है। First non cellular form of life could have originated 3 billion years back. They could have been RNA molecules and RNA molecules किसके ऑफ आरएनए एंड प्रोटीन्स के। इसको हम प्रोटोबायोन्ट्स भी कहते हैं, तो आप प्रोटोबायोन्ट्स भी लिख सकते हैं। Giant molecules of RNA and proteins. बोला गया था कि मॉलिक्यूल्स जो थे ये इनके अंदर आरएनए था एंड एक मेम्ब्रेन थी। अब वो मेम्ब्रेन उस टाइम पे कहा जाता है, कहा जाता है वे वो वाटर के क्लियर की बनी थी, वो सेपरेटेड थे आरएनए और क्या कहते हैं प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स फ्रॉम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। तो आप चाहे पॉलीसैकेराइड की कह लो, किसकी भी कह लो, लेकिन they were separated from external environment. But वो जो मॉलिक्यूल, सॉरी, वो जो प्रोटोबायोन्ट्स बने थे वो किसके बने थे? आरएनए और प्रोटीन्स के एग्रीगेट्स के बने थे। ओके, अच्छा, this capsule reproduced their molecules perhaps. ये देखा गया था कि हाँ, कि अपने मॉलिक्यूल्स को रिप्रोड्यूस करें, यानी कि आरएनए से आरएनए बन, बन रहा है। Okay, the first cellular form of life did not possibly originate till about 200 million years back. तो सेलुलर फॉर्म जो थी, अभी तो हम बात कर रहे थे किसकी, प्रोटीन्स के और आरएनए के एग्रीगेट्स के या मैक्रोमोलिक्यूल्स के एग्रीगेट्स के, है ना। तो यहाँ पे ये बोला गया कि जो सेलुलर लाइफ फॉर्म थी वो कब निकली है, 2000 साल पहले आई है, मिलियन साल पहले आई है। All life forms were in water environment only. Now this is also important. सबसे पहले लाइफ कहाँ ओरिजिनेट करी है, ये आप लोगों से सवाल पूछा जाता है, लैंड पे या वाटर में या किस जगह। So your answer would be aquatic. सबसे पहले एक्वेटिक एनवायरनमेंट के अंदर लाइफ को ओरिजिनेशन हुआ है। Okay, now the this version of biogenesis, एक मिनट इसको देख लो, एक बार में पढ़ने की जरूरत है, चलो एक बार रीड कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। This version of biogenesis, that is the first form of life arose slowly through evolutionary forces from non-living molecules is accepted by majority. उसकी बात करी जा रही है, केमिकल evolution की बात करी जा रही है। However, once formed, how the first cell form of life could have evolved into complex biodiversity today. So सवाल यह है कि जो फर्स्ट सेलुलर फॉर्म बना था वो कैसे कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स जो हैं आज के उसमें चेंज हुआ। अब ये मेजर सवाल बन रहा है। तो हम लोगों को अब जो ओरिजिन वाला एस्पेक्ट था वो कवर हो गया है। हम लोगों का नेक्स्ट जो मेजर एस्पेक्ट है that is now the evolution वाला पार्ट। तो वही हम लोगों को अब कवर करना है और इसी के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। अच्छा जी, ये आपके सामने ना एक टेबल है। इस टेबल के अंदर मैंने आप लोगों को ना मेजर इवेंट्स जो भी हुए हैं अर्थ के ऊपर वो दिखा रखे हैं कि हमारा ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स कब हुआ था। So it was 15 billion years back, यानी कि बिग बैंग जो है एक तरीके से कह सकते हैं वो कब हुआ था उसके बारे में बात करी गई है। एंड आवर सोलर सिस्टम कब बना था, 4.5 टू 5 बिलियन ईयर्स के आसपास। अर्थ कब बनी थी, approximately 4.5 billion. Origin of earliest prokaryote, earliest prokaryote हमारा 3.5 बिलियंस पे आया है। एंड ऑक्सीजन रिलीजिंग प्रोकैरियोट हमारा कब आया है, 2.5 बिलियन ईयर्स पे आया है। ओरिजिन ऑफ यूकैरियोट हमारा कब हुआ है, 1.5 बिलियन पे। Simple land plants 45.9 million and mammals 200। तो अगर ये नहीं भी याद रखोगे तीनों, या लास्ट वाले दो नहीं भी याद रखोगे तो भी काम चल जाएगा। ऊपर वाले का देखो, ये तीनों तो इंपॉर्टेंट है, सोलर सिस्टम, अर्थ और प्रोकैरियोट। तो अपना four to four to four point five million पे सोलर सिस्टम, 4.5 बिलियन पे अर्थ एंड 3.5 बिलियन पे प्रोकैरियोट। बट ये जो प्रोकैरियोट्स बने थे they were not oxygenic, oxygen release नहीं करते थे। ऑक्सीजन रिलीजिंग कब आए, 2.5 पे। ओके, चलो जी, अब थोड़ी सी काम की बात करते हैं। हम लोगों ने बेसिक थ्योरीज वगैरह जो थी वो देख ली है एंड थोड़ा सा अब एक स्टेप आगे चलते हैं। Conventional religious literature reveals about theory of special creation based on three connotations. All living created, uh, as, uh, living organisms were created as such. The diversity on organisms may, sorry, always the same since creation will be the same in future. Earth is about 4000 साल पहले। सो, अब हुआ क्या ना कि अगर हम थ्योरीज की बात करेंगे, यहाँ पे हम अचानक से थ्योरी के बारे में क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि ना अब हम evolution की तरफ जा रहे हैं और evolution की तरफ जा रहे हैं तो जो कन्वेंशनल थ्योरीज जो थी, जो लिटरेचर्स में लिखी गई हैं, है ना, उसमें ये बोला गया है कि अर्थ जो है 4000 साल पुरानी है, अर्थ के ऊपर जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं अभी प्रेजेंटली वो एज सच ही क्रिएट हुए थे। ओके, एंड ये बोला गया है कि भाई ये फ्यूचर में भी ऐसे रहेंगे और कोई चेंज नहीं आएगा। बट अब सवाल यह है कि कितना सच है कितना झूठ है हम लोगों को अभी पता लग जाएगा। ओके, लेकिन all ideas were challenged during nineteenth century. एक पता है बात क्या है, मतलब मुझे ऐसा लगता है किसी आइडिया को चैलेंज करना पहली बात तो एक बहुत डिफिकल्ट चीज होती है। एंड यहाँ पे ना डार्विन का एक इंपॉर्टेंट रोल मेरे को क्या लगता है कि उन्होंने एक आइडिया को नहीं, मेंटालिटी को चैलेंज किया था। मेंटालिटी को कैसे चैलेंज किया था कि इन्होंने सिंपल सी बात देखा जाए तो अगर यही बोल दिया था ना सीधा सीधा कि भाई देखो भगवान ने या जो भी आप कह रहे हैं अकॉर्डिंग टू बाइबल एंड मतलब कुरान या गीता भगवत गीता जो भी है, अकॉर्डिंग टू मतलब रिलीजन अगर देखा जाए जो भी आप पढ़ रहे हैं गलत पढ़ रहे हैं।
पहली बात तो अगर आप किसी के आइडिया को चैलेंज कर रहे हो कि यार देख ये तेरा आइडिया ठीक नहीं है, बेकार है, वो ऑफेंड हो जाएगा बहुत बुरा। एंड अगर आप किसी आइडिया को रिजेक्ट कर रहे हैं एंड वो आइडिया अटैच्ड है विद रिलीजन, तो वो और बुरा ऑफेंड हो जाएगा, है ना। अब जैसे कि आज ही का मतलब आजकल के एग्जाम्पल ले लो, किसी को बोल दोगे कि यार क्या कहते हैं ऐसा है, मतलब भगवान ने थोड़ी ना दुनिया बनाई है, तुम तो बेवकूफ़ हो, वो आज के टाइम पे भी अफेक्ट हो जाएगा। और ये बात कब की हो रही है, नाइनटीन सेंचुरी की बात हो रही है। सो, लोगों को उनके आइडियोलॉजी के खिलाफ चैलेंज करना है, एंड वो आइडियोलॉजी जो रिलीजन से रिलेटेड है, it was a very big step, है ना। बट इन्होंने करा एंड उससे कहीं ना कहीं साइंस का ही बेनिफिट हुआ है कि हमको एटलीस्ट ये लगा कि चलो ठीक है एक बारी को पढ़ के देखते हैं ना कि हाँ किस तरीके से फॉर्मेशन हुआ है, किस तरीके से चीज़ों का evolution हुआ है। जो लाइफ फॉर्म्स पहले एग्जिस्ट करती थी वो अब नहीं करती हैं। There are many life forms, there are many organisms जो पहले एग्जिस्ट करते थे अब नहीं करते हैं। देयर आर मेनी थिंग्स जो मतलब पहले थी वो अब नहीं करती हैं। छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा, हम कहते हैं कि जब हमारा एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है तो हमारे एम्ब्रियो के अंदर फ्रेंजल गिल स्लिट्स देखने को मिलते हैं। आप लोगों ने पढ़ा भी है एनिमल किंगडम वाला चैप्टर जो है, अगर आप लोगों ने अच्छे तरीके से पढ़ा होगा तो वहाँ पे देखा होगा गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं। उनका प्रेजेंट होना क्या सिग्नल दे रहा है, कहीं ना कहीं हम लोग ओरिजिनेट हुए हैं फ्रॉम एक्वेटिक एनिमल्स या फ्रॉम ओरिजिनेशन देखा जाए तो कहीं ना कहीं वहां से आ रहे हैं हम लोग, वाटर से आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपस में चीज़ों को लिंक कर रही थी और इन्होंने कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस दिया डार्विन को, चलो ठीक है कोई बात नहीं, एक बारी पढ़ते हैं, एक बारी बोलते हैं लोगों को। रिएक्शन जाहिर सी बात है लोगों को आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं। आप आज किसी को ऐसे बोल दोगे कि नहीं भगवान ने दुनिया नहीं बनाई है तो लोग उसमें वैसे हो जाते हैं। उस टाइम पे बोलना तो बहुत बड़ी चीज़ थी। Okay, so Charles Darwin concluded that existing living forms share similarities to varying degrees not only among themselves but also life forms that existed also with sorry also with life forms जो एग्जिस्ट कर रही थी millions of years ago. So Darwin ने क्या कंक्लूड करा, यार देखो जो एग्जिस्टिंग लाइफ फॉर्म्स है ना वो आपस में सिमिलैरिटीज तो शेयर करती ही करती हैं, लेकिन उनके साथ भी सिमिलैरिटी शेयर करती हैं जो एग्जिस्ट करती थी मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो। तो ये एक बहुत ही बड़ा क्या कहते हैं स्टेटमेंट था, और ये स्टेटमेंट ने ना बहुत सारी चीज़ों को मतलब एक कह सकते हैं नया मोड़ दिया कि हाँ यार फिर चलो ठीक है, let's now compare the similarities of existing and ancestral form. तो थोड़ा सा अब लोग ना पुराने स्पीशीज को नए स्पीशीज को कंपेयर करने लग गए। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर अभी की कोई स्पीशीज है और वो मिलियंस ऑफ ईयर्स पुरानी स्पीशीज से कुछ रिलेशन शो कर रही है, तो कहीं ना कहीं तो ये आइडिया लग रहा है कि हाँ यार उसी का evolution हुआ है तो वो यहाँ तक पहुंचा है। जो वहां पे रह रहा था वो इवॉल्व नहीं हुआ है, हो सकता है कि वो वहां से मूव नहीं किया है इसलिए इवॉल्व नहीं हुआ है, लेकिन दूसरा वाला जो था वो विद एनवायरनमेंट मूव करता गया और इवॉल्व होता गया। ओके, अब इसके बारे में बात करेंगे हम लोग किस तरीके से natural selection होता है, क्या क्या चेंजेस आते हैं, क्या क्या नहीं आते हैं। चलो जी अब थोड़ा सा बात करते हैं। तो डार्विन ने नाइनटीन सेंचुरी में इस आइडिया को काफी स्ट्रांगली चैलेंज किया।
Based on observations made during a sea voyage in a sail ship called HMS Beagle, Darwin की शिप का नाम याद रखना, एचएमएस बीगल। तो सी वॉयज पे गए थे वो, समुद्र यात्रा पे गए थे around the world. Charles Darwin concluded that existing living forms share similarities to varying degrees not only among themselves but also with the forms जो एग्जिस्ट करी थी मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो। ये भी हम जस्ट लोगों ने पढ़ा। Many such life forms do not exist anymore, और ऐसी बहुत सारी लाइफ फॉर्म्स जो अभी एग्जिस्ट भी नहीं करती हैं। There had been extinctions of different life forms in years gone by just as new forms of life arose at different periods of history of earth. तो यहाँ उन्होंने क्या बोला कि बहुत बड़ी एक्सटिंक्शन भी हुआ है, ओके, एंड एक्सटिंक्शन होने के बाद नई लाइफ फॉर्म्स अराइज करी हैं, बट जो नई लाइफ फॉर्म अराइज करी हैं उनका कहीं ना कहीं पुराने के साथ सिमिलरिटी रही है। And there has been gradual evolution of life form, और धीरे धीरे करके ग्रेजुअली एक लाइफ फॉर्म इवॉल्व हुई है। ऐसा नहीं कि आज एक सेल है तो कल एक बहुत बड़ा ऑर्गेनिज्म बन गया, ग्रेजुअली सिंगल सेल्ड है तो फिर मल्टी सेल्ड, मल्टी सेल्ड है तो थोड़ा सा और कॉम्प्लेक्स, फिर और, और, और gradual evolution of life forms देखने को मिला है। ओके, तो ये सारी बातें मेंडल ने, और सॉरी मेंडल कह रहा हूँ, एक तो मेरे को मेंडल का नाम ना पता नहीं क्यों डार्विन के बीच में याद आता है, और डार्विन का नाम पता नहीं क्यों मेंडल के बीच में आता है, क्योंकि इन दोनों ने ऑलमोस्ट मतलब साइमल्टेनियसली कह सकते हैं साथ साथ जो है काम किया था, आपस में साथ साथ नहीं, मेंडल ने अपना अलग किया था कहीं, डार्विन ने अपना अलग किया था, बट पीरियड दोनों का सेम था। मेंडल इनहेरिटेंस के ऊपर काम कर रहे थे एंड डार्विन evolution के ऊपर काम कर रहे थे। ओके, चलो जी, सो एक्सटिंक्शन हुए थे ये बोला गया। तो सबसे बड़ा मास एक्सटिंक्शन आपको पता ही है, एक थ्योरी हमारी जो बोलती है कि जो डायनासोर्स हैं उनका एक्सटिंक्शन एस्ट्रॉइड्स, एस्ट्रॉइड से हुआ था, ठीक है, तो ये सारी बात बोली गई। Now <clears throat> there has been gradual evolution of life forms. Any population has built in variation in characteristics. Those characteristics which enable some to survive better in natural conditions, climate, food, physical factors would outbreed others less endowed to survive under such conditions. Another word is the fitness of individual or the population. So now this line is very important. The fitness according to Darwin refers ultimately and only to the reproductive fitness. इस पैराग्राफ को थोड़ा ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। इन्होंने क्या बोला कि evolution जो था लाइफ फॉर्म का, इट वाज ग्रेजुअल। ग्रेजुअल यानी कि धीरे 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 करके evolution हुआ है। कोई भी पॉपुलेशन जो होती है उसके अंदर वेरिएशंस होते हैं, कोई भी पॉपुलेशन होगी वेरिएशन यानी कि जैसे मैं, मैं, अ, कुछ चेंजेस आए तो मेरे आने वाली जनरेशन में कुछ और थोड़े से चेंजेस आएंगे। तो कोई भी पॉपुलेशन हो उसके अंदर चेंजेस या वेरिएशंस आते हैं।
Those characteristic या those variations which enable some to survive better in natural conditions, ऐसे वेरिएशन जो किसी ऑर्गेनिज्म को नेचुरल कंडीशन में ज्यादा अच्छे तरीके से सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं। अगेन एक बार फिर से, ऐसे वेरिएशंस जो किसी ऑर्गेनिजम्स को उस नेचुरल कंडीशन में अच्छे तरीके से सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं, या आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जो इंडिविजुअल के अंदर ऐसे वेरिएशंस होते हैं जो उनको अच्छे तरीके से सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं इन नेचुरल कंडीशंस, वो क्या करते हैं, वो outbreed the less endowed to survive, वो ज्यादा रिप्रोड्यूस करते हैं और जिनके अंदर ऐसे वेरिएशंस होते हैं जो कि उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं उस कंडीशन में सर्वाइव करने में, उसको आउटब्रीड कर देते हैं। कहने का मतलब सिंपल सी बात यह है कि another word use is fitness, fitness of individual. The fitness according to Darwin refers ultimately and only to the reproductive fitness. Darwin का कहने का मतलब यह था भाई साहब कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म एक नेचुरल कंडीशन में है और उसके अंदर ऐसे वेरिएशन है जहां पे वो बढ़िया तरीके से रिप्रोडक्शन कर रहा है, मस्त एकदम कर रहा है, तो वो सर्वाइव करेगा और उसके दूसरा वाला जो है, साथ वाला जो है या जो मतलब ऑल्टरनेटिव स्पीसीज है वो एलिमिनेट हो जाएगा। किसी भी पॉपुलेशन के अंदर उसके साथ वाला स्पीसीज, मतलब साथ वाला इन द सेंस कि उसके बगल वाला ऑर्गेनिज्म जो भी होगा या उसी स्पीसीज का दूसरा ऑर्गेनिज्म जो होगा वो बेसिकली रिजेक्ट हो जाएगा। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर आप कोई एग्जाम देने जा रहे हैं, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जा रहे हैं, so those students who had done better या जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क किया, जिनको काफ़ी अच्छे तरीके से चीज़ें आती हैं, वो एग्जाम में सेलेक्ट हो जाएंगे एंड बाकी सारे बच्चे जो हैं वो रिजेक्ट हो जाते हैं। सो बात वही है कि अगर किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर ऐसे वेरिएशन आ रहा है जो उसको नेचुरल कंडीशंस के अंदर अच्छे तरीके से सर्वाइव करने में हेल्प करता है या उसको नेचुरल कंडीशन में सपोर्ट कर रहा है, तो वो ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस करेगा और आउटब्रीड कर देगा किसको, अदर ऑर्गेनिजम्स को। यही क्या था, survival of the fittest. Okay, and fitness का मेनली जो कनेक्शन था according to Darwin it was to reproductive fitness. इनका सिंपल सा कहना था, बार बार मैं फिर से बोल रहा हूं कि जो ऑर्गेनिज्म बढ़िया तरीके से है, ठीक है, वो ज्यादा रिप्रोड्यूस करेगा और जो नहीं है बढ़िया तरीके से अडेप्टेड वो कम रिप्रोड्यूस करेगा, अल्टीमेटली एलिमिनेट हो जाएगा। तो रिप्रोडक्टिव या sorry fitness according to him was reproductive fitness only, कि रिप्रोडक्टिवली फिट है तो वो बड़े तरीके से ग्रो करेगा, बड़े तरीके से आगे बढ़ेगा। ओके, चलो आगे चलते हैं।
ओके जी, सो अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और अपने वन शॉट को आगे लेके चलते हैं, ठीक है। आ, देखो सिंपल सी बात यह है कि इस वन शॉट को ना हम ना सोच रहे हैं कि दो पार्ट्स में करें, क्योंकि एक पार्ट में थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो एक मैं बना दूंगा कि कहते हैं अप्रॉक्सीमेटली टू आवर्स का और एक अप्रॉक्सीमेटली टू आवर्स का बन जाएगा, तो आपके आधे आधे टॉपिक्स दोनों वन शॉट्स के अंदर कवर हो जाएंगे। ओके <clears throat> सो डार्विन वाली बात हम लोगों ने पूरी कर ली। आई डोंट थिंक कि यहाँ पे मेरे को कुछ बताने की जरूरत है, एक बार फिर से देख लेते हैं। The fitness according to Darwin refers ultimately and only to the reproductive fitness. इसके ऊपर क्वेश्चन आया, इसलिए मैं बार बार ही फोकस कर रहा हूं कि डार्विन के अकॉर्डिंग फिटनेस से क्या मतलब था। सो इस चीज का याद रखना है। Hence who are better fit in an environment leave more progeny than the others. So जाहिर सी बात है कि अगर कोई एनवायरनमेंट के अंदर बेटर फिट है एंड वो ज्यादा रिप्रोडक्शन कर रहा है तो उसके नंबर ऑफ प्रोजेनीज ज्यादा होंगे कंपेयर टू दोज जो रिप्रोडक्टिवली फिट नहीं है, ओके, या उतने अच्छे तरीके से उतने एफिशिएंटली रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं। These therefore will survive more and hence selected by nature. तो ये अपना ज्यादा सर्वाइव करेंगे और इसी को हम क्या कहते हैं, natural selection कहते हैं, क्योंकि नेचर ने इनको सेलेक्ट किया है to reproduce more and to कह सकते हैं मतलब इंक्रीज देयर नंबर या टू इंक्रीज देयर प्रोजेनीज। तो नेचर ने सेलेक्ट किया इसको, तो this is somehow a natural selection. Hence it is called a natural selection and implied it is a mechanism of evolution. तो ये एक मैकेनिज्म ऑफ evolution बोला गया है। natural selection एक ग्रेजुअल कह सकते हैं प्रोसेस है, इसमें ह्यूमन इंटरफेरेंस इतना ज़्यादा नहीं होता है। जो नेचर अपने हिसाब से जब कंडीशंस चेंज करता है, जो नेचर में चेंजेस आते हैं उसके हिसाब से कुछ स्पीशीज उस हैबिटेट के अंदर अच्छे तरीके से रिप्रोड्यूस कर पाते हैं, कुछ नहीं कर पाते हैं। तो जो रिप्रोड्यूस कर पाते हैं उन्हीं का नंबर बढ़ता है और दूसरों वालों का नंबर कहीं ना कहीं थोड़ा घटता रहता है, और जो इनका बढ़ रहा होता है वही आगे जाके प्रोस्पर करते हैं या वही आगे जाके मतलब कह सकते हो डोमिनेट करते हैं। तो वो हमारा क्या हुआ है, natural selection हुआ है। ओके, नाउ अब आगे बढ़ते हैं। Let us also remember that Alfred Wallace, Alfred Wallace की एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसके बारे में पढ़ते हैं, फिर हम लोग आगे अपना जो एविडेंसेस ऑफ evolution है उस वाले टॉपिक के ऊपर आएंगे। ओके, चलो जी। सो अल्फ्रेड वैलिस क्या थे हमारे, a naturalist who worked in Malay archipelago, ठीक है, आर्कीपेलागो, इस जगह का नाम याद रखना है, अल्फ्रेड वैलिस का नाम याद रखना है। Has also come to the similar conclusion around the same time. In due course of time, apparently, new types of organisms are recognizable. All the existing life forms share करते हैं similarities and share common ancestors. However, these ancestors were present at different periods in history of Earth.
ओके, अब अल्फ्रेड वैलेस ने क्या बोला गया है कि जितने भी ऑल एग्जिस्टिंग लाइफ फॉर्म्स, जितनी भी एग्जिस्टिंग लाइफ फॉर्म्स हैं वो शेयर करती हैं सिमिलैरिटीज एंड शेयर करते हैं कॉमन एंसेस्टर्स। हालांकि ये जो एंसेस्टर्स हैं ये बिलोंग करते हैं डिफरेंट टाइम पीरियड से। हम लोग अभी पढ़ेंगे एपॉक के बारे में क्या होता है, पीरियड्स क्या होते हैं, एरास क्या होते हैं, वो सब हम देखेंगे। But they do share a common ancestor. Okay, the geological history of earth closely correlates with the biological history of earth. A common permissible conclusion is that earth is very old, not thousand of years as thought earlier, but billions of years old. तो सिंपल सी बात कही गई है। देखो इनका मोटिव, मैं मोटिव भी नहीं कहूंगा, इनका जो सिंपल सा फंडा था कि जो हमें थ्योरी दी गई थी जब अर्थ को बोला गया था कि 4000 साल पुरानी है और जितनी भी स्पीसीज है सारी की सारी एज सच क्रिएटेड है और ये एज सच फ्यूचर में ही रहेंगी, तो वो जो इनका मोटिव था उसको ये क्या कहते हैं थोड़ा सा कहीं ना कहीं आ, गलत साबित करना चाह रहे थे कि नहीं ऐसा नहीं है, असली बात यह है, क्योंकि उसका कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं था। तो उन्होंने देखा, अल्फ्रेड वैलेस ने भी जब रिसर्च करी तो उन्होंने भी सिंपल कंक्लूजन दिया था जो डार्विन ने दिया था, सेम कंक्लूजन ही था कि जितनी भी स्पीसीज हैं उनकी आपस में क्या कहते हैं सिमिलरिटीज हैं, कॉमन एंसेस्टर्स भी हैं, एंड अर्थ जो है वो कहीं ना कहीं 4000 साल पुरानी नहीं बल्कि मिलियंस ऑफ ईयर्स पुरानी है, उसके ऊपर लाइफ फॉर्म्स जो है मिलियंस ऑफ ईयर्स पुरानी है। तो ये कंक्लूजन दोनों का ही आया था। ओके, सो कभी कभी पूछ लिया जाता है कि डार्विन के साथ साथ सेम कंक्लूजन किसने दिया था, तो अल्फ्रेड वैलेस ने दिया था। नाउ अब यहाँ पे आता है कि what are the evidences of evolution. आप कैसे कह सकते हो कि जो अर्थ पे लाइफ फॉर्म्स थी वो 4000 साल पुरानी नहीं बल्कि मिलियंस ऑफ ईयर्स पुरानी है? कोई तो लॉजिक होगा ना, सिर्फ कहने से तो बात नहीं होगी, क्योंकि अगर कहने से बात होती तो फिर तो हम लोगों को वही मानना पड़ता कि हाँ भाई 4000 साल पुरानी अर्थ है, जितनी भी लाइफ फॉर्म्स थी सारी की सारी एज सच क्रिएट हुई है, है ना। बट हम लोग उसको अगर नहीं मान रहे और हम अपना अगर लॉजिक दे रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, अर्थ 4000 साल से भी ज्यादा पुरानी है, तो we have to show some evidence. So यहाँ पे दे रखा है what are the evidences of evolution, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहला क्या है, पेलेंटोलॉजिकल एविडेंस। पेलेंटोलॉजिकल का मतलब क्या है, फॉसिल एविडेंस। जो फॉसिल्स वगैरह हम लोगों को मिलते हैं, ठीक है, उसके उससे क्या क्या एविडेंस मिलते हैं, क्या क्या चीजें हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। So evidences from fossil record, सबसे पहले यहाँ से शुरू करेंगे, फिर हम कंपैरेटिव एनाटॉमी पे चलेंगे, होमोलॉगी एंड एनालॉगी वहां पे डिस्कशन करेंगे। ओके चलो जी। सो पेलेंटोलॉजी क्या होता है, स्टडी ऑफ फॉसिल्स। इस टर्म को देख लेना, स्टडी ऑफ फॉसिल को हम क्या कहते हैं, पेलेंटोलॉजी कहते हैं। फॉसिल्स रिमेन्स जो होते हैं of hard part of life forms lived in past but found in rocks और सेडिमेंट्स। ठीक है, तो फॉसिल्स क्या है, रिमेन्स है किसके, हार्ड पार्ट ऑफ एनिमल्स जो पास्ट में रहते थे, एंड वो कहाँ मिलते हैं, रॉक्स और सेडिमेंट में मिलते हैं। Rocks and sediments and a cross section of earth crust indicates arrangement of sediments one over other during the long history of earth. देखो उसको ना लॉजिकली ज्यादा डिटेल में मत जाओ, ऐसे समझो जैसे अब यहाँ पे आपको लेयर ऑफ सेडिमेंट्स दिख रही है, लेयर ऑफ कह सकते हैं क्रस्ट दिख रही है।
अब मैं आप लोगों से सिंपल सी बात बोलूँ कि यार हमारी एनसीईआरटी में ना एक इमेज भी दे रखा था, वो इमेज मैंने यहाँ पे लगाया है, कोई बात नहीं, नहीं लगा रखा तो हमारी एनसीईआरटी में एक इमेज दे रखा था। उस इमेज में क्या गया था कि जैसे मान लो कि एक ऑर्गेनिज्म है, मान लो एक दो तीन ऑर्गेनिज्म है, हॉर्स है, ठीक है, डॉग है, कैट है और रैट, ये ऑर्गेनिजम्स हैं। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे हम, ठीक है, ओके, यहाँ पे हम लोगों ने लेयर्स बना दी हैं, आपको दिख रहा है फर्स्ट सेकंड थर्ड लेयर है, तो ये अपर मोस्ट लेयर है, ठीक है, या कह सकते हैं this is first, this is second and this is third. मैं आप लोगों से कह रहा हूं कि यार देखो हमारा जो हॉर्स था उसका फॉसिल हम लोगों को यहाँ पे मिला, ओके, कैट का फॉसिल हम लोगों को यहाँ पे मिला, डॉग का फॉसिल हम लोगों को यहाँ पे मिला। अब इसमें से एक हटाई देते हैं, रैट को हटाई देते हैं। तो अब मेरा अगर आपसे सवाल होगा कि सबसे पुराना फॉसिल किसका है, तो आप लोग क्या बोलेंगे, कैट का, डॉग का, रैट का? या मैं आपसे पूछूं कि इन सब में से सबसे पहले अपीयर होने वाला ऑर्गेनिज्म कौन सा है, सो आप लोगों का जवाब क्या होगा, cat, horse, dog. See, soil profile के बारे में आप पढ़ चुके हैं, आपको पता है कि हमारे अर्थ का जो क्रस्ट है उसके ऊपर नई सेडिमेंट डिपॉजिट होती रहती है, ऊपर वाली नीचे जाती रहती है, नई सेडिमेंट डिपॉजिट होती रहती है, ऊपर वाली नीचे जाती रहती है। तो ये जो सेडिमेंट आप लोगों को थर्ड नंबर पे दिख रही है, थर्ड लेयर जो आपको दिख रही है, दिस इज द ओल्डेस्ट, मतलब ओल्डेस्ट लेयर कह सकते हैं आप इसको। इसके ऊपर वाली उससे नहीं है, इसके ऊपर वाली इसके नहीं है, इसके ऊपर अगर कोई आएगी तो उससे नहीं होगी। कहने का मतलब यह है कि फॉसिल की डेप्थ जो होती है is directly proportional to the age of fossil. So यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि फॉसिल जो है उसकी एज जो है is directly proportional to depth of fossil. जितनी ज़्यादा डेप्थ होगी उतनी ही ज़्यादा वो कहीं ना कहीं एज रिप्रेजेंट करता है। अगर इसी हॉर्स का मैं मान लो यहाँ पे फॉसिल ड्रॉ, फॉसिल लिख देता कि फर्स्ट लेयर में मिल रहा है, तो उसकी एज कम होती। तो फॉसिल की जो एज होती है is directly proportional to the depth of fossil की कितनी डेप्थ में वो फॉसिल प्रेजेंट है। ओके, अच्छा जी। सो, अब सवाल ये होता है कि चलो ठीक है भैया, हम ये आपकी बात मान लेते हैं कि हाँ हमें फॉसिल्स मिले, कुछ बहुत डेप्थ पे मिले, उनकी एज भी बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन फॉसिल मिलने से, फॉसिल क्या है, डेड रिमेन्स, है ना। तो फॉसिल्स की हम एज पहली बात तो कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आप कुछ भी बोलोगे हम थोड़ी ना मान लेंगे। आपने कहा कि सॉइल के अंदर यहाँ पे मिली, मान लो सॉइल के थर्ड लेयर में मिली, तो मैं कह रहा हूँ कि भाई ये सॉइल जो है ये तो सिर्फ हजार साल पुरानी है, और अकॉर्डिंग टू आवर थ्योरी जो थी जो हम लोगों ने पढ़ी थी उसमें बोला था कि अर्थ चार हजार साल पुरानी है, तो उस हिसाब से तो फिर वो थ्योरी गलत हो ही नहीं रही। तो आप कैसे कह सकते हो कि ये जो फॉसिल है चार हजार साल से भी पुराना है? सी, हमारे पास एक सिंपल सा कंक्लूजन है, एक मिनट रुको, इसको मैं इरेज कर दूं बाबा, इसको इरेज करना पड़ेगा, माफी चाहते हैं।
बाद में मैं इसको क्या कहते हैं वो कर दूंगा। हाँ जी, यहाँ पे अब क्या लिखा है एक बार देख लो। Different aged rocks sediments contain करते हैं फॉसिल और डिफरेंट लाइफ फॉर्म्स। ओके, अच्छा जी, formation of particular sediment which represent the extinct organism died during the, हाँ ठीक है। So different aged rock sediments contain करते हैं fossils of different life forms that probably died during the formation of particular sediment. जैसे मान लो कि जो थर्ड लेयर मैंने आपको दिखाई थी वो 2000 साल पहले बनी थी, तो उसके अंदर जो फॉसिल्स होंगे वो उन्हीं एनिमल्स के होंगे तो 2000 साल पहले एग्जिस्ट करते थे। लॉजिकली है। अभी जो सेडिमेंट है, अभी जो सॉइल की लेयर है, उसमें जो अगर कोई फॉसिल मिलेगा उन्हीं का मिलेगा जो अभी मरे हैं। अगर कोई लेयर 10,000 साल पुरानी है तो उसके अंदर क्या कहते हैं जो फॉसिल्स होंगे वो भी उसी के आसपास के एज के होंगे। तो अब सवाल है, चलो भैया ये तो हम जब समझ गए, जैसे कि मैंने आपसे बोला था कि फॉसिल की एज जो है is directly proportional to depth of fossil, तो ये वाली बात यहाँ पे ठीक है, मायने रख रही है। Study of fossil in different sedimentary layer indicates geological period in which organism study existed. So अगर हम आप फॉसिल की स्टडी करते हो या सेडिमेंट लेयर की स्टडी करते हो तो वो ये इंडिकेट करता है कि किस जियोलॉजिकल पीरियड के अंदर वो फॉसिल एग्जिस्ट करता था। The study showed that life forms varied over time and certain life forms are restricted to certain uh, geological time span. New life forms have arise at different time in the history of earth. अब यहाँ पे क्या बात बोली गई है, ये इंपॉर्टेंट लाइन है तो उसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। स्टडीज से हम लोगों को ये पता लगा है कि लाइफ फॉर्म्स जो हैं वो वेरी करती हैं ओवर द टाइम, यानी कि एक लाइफ फॉर्म आती है जाती है या उसमें कुछ चेंजेस आते हैं। Certain life form restricted to certain geological time span, कुछ लाइफ फॉर्म्स ऐसी भी थी जो अर्थ के एक पर्टिकुलर पीरियड पे एग्जिस्ट करती थी लेकिन उसके बाद खत्म हो गई। आप इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल डायनासोर्स का ले सकते हैं। अब चाहे वो किसी भी वजह से हुआ, मास एक्सटिंक्शन की वजह से हुआ, लेकिन वो एक पर्टिकुलर जो पीरियड था दैट इज जुरासिक पीरियड, वहाँ पे एग्जिस्ट करती थी एंड उसी टाइम फिर वो उसके कुछ टाइम बाद वो डिस्ट्रॉय हो गई, खत्म हो गई, ठीक है। New forms of life have arise at different times in the history of earth and नई नई फॉर्म्स ऑफ लाइफ जो है वो अराइज करी है एट डिफरेंट टाइम पीरियड। ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्टार्टिंग में ही एक सारे के सारे स्पीशीज बन गए और वो सारे के सारे वहीं से ऐसे ही आ रहे हैं, जैसे कि उस वाली थ्योरी में बोला गया था कि all species were created as such, तो ऐसा नहीं हुआ है। नई लाइफ फॉर्म्स बीच बीच में ओरिजिनेट हुई हैं, ओके, एंड रेगुलरली वो होती रही हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पहले जो अभी स्पीशीज हो पहले भी वही थी, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अब सवाल अभी भी दिमाग में जो चल रहा है दैट इज कि how we can calculate the age of fossils. अब आप लोग मेरे से ज़्यादा होशियार हैं, इस कॉन्सेप्ट में आप लोगों से मैं ज़्यादा बहस करूंगा नहीं। आप लोगों ने रेडियो एक्टिव डीके के बारे में पढ़ा है कि कोई भी एलिमेंट जो होता है या कोई भी मैं एटम बोलूँगा, जैसे कार्बन की बात करें तो कार्बन 14, कार्बन 14 को एन फोर्टीन में कन्वर्ट होने में, ठीक है, कुछ एक्स टाइम लगता है and that x time is equal to five three seven five seven three zero. So basically कार्बन 14 जो है अपने अंदर से कुछ प्रोटॉन्स वगैरह, कुछ पार्टिकल्स वगैरह लूज करता है, ठीक है, न्यूक्लियस पार्टिकल्स वगैरह लूज करता है और वो खुद को कार्बन 14 में कन्वर्ट कर सकता है एंड, uh, नाइट्रोजन 14 में कन्वर्ट कर सकता है। जब कार्बन 14 हमारा नाइट्रोजन 14 में कन्वर्ट होता है, उस टाइम पीरियड को कहते हैं हम half life. Half life of carbon 14 is equal to 5730 years. अब सवाल यह है कि भैया हाफ लाइफ निकालने से क्या पता लग रहा है? देखो, जिस फॉसिल में हम, सॉरी, जिस सेडिमेंट में हम लोगों को फॉसिल मिल रहा है, जाहिर सी बात है कि उस फॉसिल के आसपास सॉइल भी होगा, सॉइल के अंदर थोड़ा बहुत कार्बन भी होगा, या उस फॉसिल के अंदर थोड़ा बहुत कार्बन भी होगा। उस कार्बन का मैं हाफ लाइफ पीरियड निकाल सकता हूं एंड उस हाफ लाइफ पीरियड के हिसाब से मैं कैलकुलेशंस कर सकता हूं। तो मैं ज़्यादा डिटेल में कॉन्सेप्ट में नहीं जाऊंगा, बट मैं इतना कहना चाहूँगा कि आप रेडियो एक्टिव डीके की वजह से या जब एक एलिमेंट का हाफ लाइफ पीरियड आपको पता है उसके हिसाब से आप एज कैलकुलेट कर सकते हो। That is scientifically possible and practically भी पॉसिबल है कि आप कर सकते हैं इसको। इसमें कोई थ्योरी नहीं लग रही कि हाँ ऐसा होगा या इतनी एज होती है या हो सकती है। यहाँ पे सीधा सीधा बोला है कि आप कैलकुलेट कर सकते हो, ऐसे ही निकाला जाएगा। एंड अगर आप क्लास इलेवन, मेरे ख्याल से क्लास इलेवन में रेडियो एक्टिव डीके पढ़ते हैं हम लोग, तो आपको ये आता होगा, है ना। मतलब आई फील लाइक कि आप लोगों ने पढ़ा होगा, या तो इलेवंथ में ट्वेल्थ में फिजिक्स में है वो, ये टॉपिक है रेडियो एक्टिव डीके का, इतना तो मेरे को याद है, बहुत साल पहले पढ़ा था तो अच्छे तरीके से याद नहीं, बट इतना मेरे को याद है। तो अब जब रेडियो एक्टिव डीके की हेल्प से आप ये निकाल सकते हो कि एज इतनी है, इस हाफ लाइफ पीरियड इतना है, तो अब आप हाफ लाइफ पीरियड को कैलकुलेट करके ये भी पता लगा सकते हो कि सॉइल पार्टिकल की क्या एज होगी, निकाल सकते हो। अरे भाई एग्जैक्ट नहीं निकाल सकते, अप्रॉक्सीमेट निकाल सकते हो, और अप्रॉक्सीमेट एज भी निकालोगे और अगर वो मिलियंस में आ रही है तो वो थ्योरी तो फिर फेल हो गई जिसने बोला कि अर्थ सिर्फ 4000 साल पुरानी है। तो ये एक प्रैक्टिकल साइंटिफिक एविडेंस था कि हाँ, जो ऑर्गेनिजम्स हैं अर्थ के ऊपर वो बहुत पुराने एग्जिस्ट करते हैं और डिफरेंट, अ, कह सकते हैं पीरियड्स में, डिफरेंट टाइम पीरियड्स के अंदर अलग-अलग नई-नई स्पीसीज जो है वो जनरेट हुई है। जितनी भी स्पीसीज थी जैसे बोला गया था दे वर क्रिएटेड एज सच, वो गलत है। ओके, सो पेलेंटोलॉजिकल एविडेंस का यही सबसे अच्छा बेनिफिट है कि हम क्या कर सकते हैं, लॉजिकली एज कैलकुलेट करके बता सकते हैं कि ये ऑर्गेनिज्म इतने मिलियंस पहले एग्जिस्ट करता था अप्रॉक्सीमेटली। अच्छा जी, अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट है एम्ब्रियोलॉजिकल सपोर्ट फॉर evolution, कि एम्ब्रियोलॉजिकल क्या सपोर्ट है, एविडेंस, uh, क्या है evolution का। Now embryological support for evolution was also proposed by Ernst Haeckel. Now this is important, आप लोगों को नाम याद रखना जरूरी है क्योंकि यहाँ पे आप लोगों से पूछा जाएगा कि एम्ब्रियोलॉजिकल सपोर्ट फॉर evolution जो था वो किसने दिया था, तो अर्नस्ट हैकल ने दिया था।
Based on observation of certain features during embryonic stages common to all vertebrates that are absent in adults. For example, the embryo of all vertebrates including humans develop करते हैं rows of vestigial gill slits just behind the head, but it is functional organ only in fish and not found in any other adult vertebrate. Now this is also very interesting. यहाँ पे क्या बोला गया है, जैसे मैंने इसके बारे में पहले भी जिक्र किया था कि गिल स्लिट्स जो होते हैं वो हमारे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान प्रेजेंट होते हैं, लेकिन अडल्ट लाइफ में, अडल्ट स्टेज में वो हम लोगों को देखने को नहीं मिलते। जैसे हम पैदा होते हैं तो गिल स्लिट्स गायब हो जाते हैं, लेकिन फिश के अंदर वो फंक्शनल होते हैं। Okay, however this proposal was disapproved on careful study performed by Carl's, sorry, Carl Ernst von Baer. He noted that embryos never pass through the adult stage of other animals. तो मतलब इस प्रपोजल को डिसअप्रूव कर दिया था, बट ये देखा गया है कि जो हमारे क्या कहते हैं, बोला जाता है कि जो वर्टिब्रेट्स है, जैसे कि फिश हो गया, एम्फीबियंस हो गए, रेप्टाइल्स हो गए, मैमल्स हो गए, जितने भी वर्टिब्रेट्स आते हैं सारे के सारे अपने एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर एक गिल स्लिट वाली स्टेज जो है, वेस्टिजियल गिल स्लिट बियर करते हैं। एंड वो गिल स्लिट फंक्शनल नहीं होते हैं किसके अंदर, रेप्टाइल्स के अंदर, बर्ड्स के अंदर, मैमल्स के अंदर। वो सिर्फ फंक्शनल होते हैं किसके अंदर, या तो फिशेस के अंदर, और अगर एम्फीबियन एक्वेटिक है तो इसके अंदर। एम्फीबियंस के अंदर भी देखा गया मोस्टली वो स्किन के थ्रू रेस्पायर करते हैं। टैडपोल वगैरह जो है वो गिल्स के थ्रू रेस्पायर करते हैं, तो बट वो मेटामॉर्फोसिस करके फ्रॉग में चेंज हो जाता है, वहाँ पे रेस्पिरेशन अलग तरीके से होता है। तो मैं अभी के लिए मान लेता हूँ कि फिश के अंदर फंक्शनल है, बट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के अंदर देखने को मिलते हैं। ओके, सो ये बोल रहे हैं कि हाँ भाई देखो ऐसा नहीं है, evolution तो हुआ है, एज सच सारे के सारे क्रिएट नहीं हुए हैं, ठीक है, आपस में रिलेशन तो है। हालांकि इनका नाम थोड़ा अलग कलर से मैं हाईलाइट कर देता हूँ। ये वॉन बेयर ने क्या बोला कि that embryos never pass through adult stage of other animals, कि एक अगर एम्ब्रियो है, ठीक है, embryos never pass through adult stage of other animals, कि जो एम्ब्रियोज होते हैं दूसरे एनिमल्स के अडल्ट स्टेज से पास नहीं होते हैं। जैसे कि मान लो कि आ, इसको ऐसे कह लो कि इन्होंने सिंपल सा बोल दिया कि यार देखो एम्ब्रियो कैसा भी हो वो अडल्ट स्टेज से तो पास, मतलब दूसरे एनिमल्स के अडल्ट स्टेज फॉलो करेगा ही नहीं, वो अपने ही अडल्ट स्टेज फॉलो करता है। तो थोड़ा सा ये लॉजिकल नहीं लग रहा था, आप लोगों को लग रहा होगा कि क्या ही बोलना चाह रहे हैं, बट इन्होंने क्या बोला देखो, केयरफुल स्टडी जब हुई थी तो he noted that embryos never pass through the adult stage. जैसे मान लो कि ह्यूमन का एम्ब्रियो है तो किसी दूसरे के अडल्ट स्टेज से पास नहीं होगा, या किसी एम्फीबियन के अडल्ट स्टेज से पास नहीं होगा। तो एम्ब्रियो सबके क्या कहते हैं, वो कहने का मतलब था सेम है, इसमें कुछ वो नहीं कर सकते आप।
अडल्ट स्टेज सबकी यूनिक है, लेकिन एम्ब्रियो सबके सेम ही है। तो उसमें हम ये नहीं कह सकते कि हाँ भाई आ, सारे के सारे जो हैं, मतलब जैसे अगर मैं बात करूँ ह्यूमंस जो हैं वो उनके कहीं ना कहीं evolution फिशेस से होते हुए हुआ है। हम evolution में क्या देखते हैं कि पहले फिश आई, फिर हमारे एम्फीबियंस आए, फिर रेप्टाइल्स आए, फिर बर्ड्स आए, फिर मैमल्स आए। ये देखते हैं evolution में हम लोग। तो हम लोग ये अंदाज़ा लगा रहे थे कि हाँ चलो ठीक है, मैमल्स के अंदर गिल्स देखने को मिलते हैं ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, तो कहीं ना कहीं मैमल्स का फिश से रिलेशन होगा। वॉन बेयर ने बोला कि यार देखो ऐसा नहीं है, हर एम्ब्रियो की अपनी अपनी स्टेज है, अब चाहे उसमें गिल्स हो कुछ हो उससे मतलब नहीं है, सॉरी अपनी कुछ स्टेज है, अडल्ट स्टेज में सारे के सारे सेपरेट है, ठीक है। गिल्स दिख रहे हैं अगर फिश में के एम्फीबियंस में या फिश के एम्ब्रियो में या एम्फीबियंस के एम्ब्रियो में या रेप्टाइल्स के एम्ब्रियो में, डजेंट मैटर, होने दो, लेकिन सबकी एडल्ट स्टेज सेपरेट है। एम्ब्रियो स्टेज में प्रेजेंट है ना, बट एडल्ट स्टेज में सेपरेट है। तो उसका मतलब ये नहीं कि सारे के सारे फिश से ही ओरिजिनेट होते हैं, उनका ये कहना था। बट ठीक है, हम ये अभी के लिए वॉन बेयर की बात को साइड में रख करके अगर सिर्फ अर्नस्ट हैकल की बात को माने कि उन्होंने ये बोला था कि मैमल के अंदर भी क्या कहते हैं गिल्स के स्लिट्स देखने को मिले हैं, जबकि मैमल्स जो होते हैं मोस्टली टेरेस्ट्रियल होते हैं। वेल्स की बात करें और उसकी बात करें, डॉल्फिन्स की बात करें, तो वो भी सरफेस पे आती हैं, फिर रेस्पायर करती हैं, गिल्स का कोई यूज़ है नहीं, तो फिर ऐसा क्यों? तो उन्होंने बस ये बोल दिया था कि हाँ यार चल ठीक है, मतलब ऐसा एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट का अडल्ट स्टेज से कोई रिलेशन नहीं है। तो अभी हम सिर्फ अर्नस्ट हैकल की बात पे चलते हैं, अभी वॉन बेयर की बात को थोड़ा सा रोक देते हैं, ठीक है। तो ये वाला भी थ्योरी जो था अर्नस्ट हैकल का, ये प्रूव कर रहा है कि हाँ यार कहीं ना कहीं मैमल का फिश से रिलेशन है, कह सकते हो फिश लाइक एनिमल से ही अपने मैमल्स धीरे धीरे करके इवॉल्व हुए हैं। अच्छा जी, अब कंपैरेटिव एनाटॉमी जो है ये भी इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से स्टैब्लिश करती है कि हमारे जो ऑर्गेनिजम्स हैं ये ऐसा नहीं कि ऐसे ही थे, आपस में इनके कॉमन एंसेस्टर्स थे, डिफरेंट एंसेस्टर्स थे, लिंक करते हैं, इंटरलिंक करते हैं, या एक एक पर्टिकुलर पॉइंट से सेपरेट करते हैं, एक डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स आपस में रिलेट भी करते हैं। तो ये भी हमें कंपैरेटिव एनाटॉमी से और मॉर्फोलॉजी से पता लगा। तो कंपैरेटिव एनाटॉमी के अंदर और मॉर्फोलॉजी के अंदर हम लोग दो स्ट्रक्चर्स पढ़ेंगे, that is homologous organs and analogous organs. Homologous organs कौन से होते हैं? जिनका मैं कहूं तो कॉमन ओरिजिन होता है, कॉमन ओरिजिन होता है, ओके। एनालॉगस ऑर्गन्स कौन से होते हैं? जिनका डिफरेंट ओरिजिन होता है। अच्छा जी, अब देखो बहुत सारे टीचर्स जो हैं या आप लोगों को बहुत सारी बुक्स में दिखा होगा कि होमोलोगस ऑर्गन्स कॉमन ओरिजिन है एंड सिमिलर स्ट्रक्चर है, सिमिलर स्ट्रक्चर है। एक सेकेंड, ओके, ऐसे ही यहाँ पे डिफरेंट ओरिजिन है और कह सकते हैं डिसिमिलर स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर है। ओके, बट आपने यहाँ पे क्या पढ़ा होगा, यहाँ पे in case of homologous organs common origin, similar structure and different functions, different function. Analogous में आप लोगों ने क्या पढ़ा है या क्या पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो अभी बता भी दूंगा मैं। डिफरेंट ओरिजिन होता है इनका, स्ट्रक्चर्स भी सिमिलर होते हैं बट परफॉर्म करते हैं सेम फंक्शन, सेम फंक्शन। तो अब बात है कि अगर कोई बच्चा पहली बारी पढ़ रहा है या पहली बार इस लेक्चर को देख रहा है तो बता दूं, होमोलोगस ऑर्गन्स कौन से होते हैं जिनका ओरिजिन कॉमन हो, स्ट्रक्चर सेम हो। होमो मतलब देखो हमेशा याद रखना है इन ऑर्गन्स को किस बेसिस पे, स्ट्रक्चर के बेसिस पे। होमो का मतलब सेम, एना का मतलब डिफरेंट। स्ट्रक्चर के बेसिस पे याद रखोगे तो याद रहेगा। होमो का मतलब सेम स्ट्रक्चर, ठीक है, एंड एना का मतलब डिफरेंट स्ट्रक्चर। तो बहुत सारे बच्चों को जिन लोगों ने अगर ये चैप्टर पढ़ रखा है तो ऐसे याद होगा कि होमोलोगस ऑर्गन्स का सेम स्ट्रक्चर होता है, फंक्शंस डिफरेंट होते हैं। एनालॉगस ऑर्गन्स जो होते हैं इनका डिसिमिलर स्ट्रक्चर होता है लेकिन फंक्शन सेम होते हैं। मैं आप लोगों को एक बात यहाँ पे कहना चाहूंगा, होमोलोगस, होमोलोगस ऑर्गन्स का स्ट्रक्चर सेम होता है, ओरिजिन भी कॉमन होता है। एनालॉगस ऑर्गन्स का ओरिजिन डिफरेंट होता है एंड स्ट्रक्चर भी, अ, डिफरेंट होता है। अगर कोई ऑर्गन होमोलोगस है या ओरिजिन अगर किसी का कॉमन है तो जरूरी नहीं है उसका फंक्शन डिफरेंट हो। अब मैं क्या कहना चाह रहा हूं, एग्जाम्पल के तौर पे <clears throat> अगर मैं बात करूं ब्रेन, आगे लेके चलता हूं मैं थोड़ा सा सीधा, उसके बाद बाद में करूंगा डिस्कशन। अच्छा, यहां पे आ जाइए, जैसे यहां पे लिखा है वर्टिब्रेट्स का हार्ट और ब्रेन। अगर वर्टिब्रेट्स के ब्रेन की बात करूं मैं, सिंपल सा, आपका ब्रेन, मेरा मतलब एम्फीबियंस का ब्रेन, फिशेस का ब्रेन, बर्ड्स का ब्रेन, क्या फंक्शन है? Control and coordination. क्या ऐसा है कि बर्ड के अंदर ब्रेन जो है कुछ और करता है फंक्शन, या आपका ब्रेन कुछ और फंक्शन कर रहा है, या रेप्टाइल्स के अंदर ब्रेन का कुछ और फंक्शन है? बेसिक फंक्शन तो सेम ही होगा ना। तो यहाँ पे तो हमारा क्या कहते हैं फंक्शन सेम हो गया। फिर हम तो जो होमोलोगस ऑर्गन्स को कह रहे हैं कि सिमिलर ओरिजिन है एंड सेम स्ट्रक्चर है, फंक्शन डिफरेंट है, तो यहाँ पे तो फंक्शन सेम हो गया, तो फिर तो कहानी गड़बड़ हो गई। तो अब बात है कि हम विश्वास किस पे करें। देखिए, जो प्रॉपर डेफिनेशन है, जो प्रॉपर लॉजिक है होमोलोगस ऑर्गन्स का और एनालॉगस ऑर्गन्स का, उसको हमेशा याद रखिए। Homologous organs have common origin, analogous organs have different origin. Common origin देखने को मिलेगा। जो वर्टिब्रेट्स का ब्रेन होता है, इसकी अगर मैं बात करूं तो ब्रेन जो है हमारा, that is the nervous tissue. Nervous tissue it is ectodermal in origin, ectodermal in origin.
तो सबके अंदर एक्टोडर्मल ओरिजिन ही है इसका, चाहे वो अपना आप मान लो कि फिश हो, ठीक है, रेप्टाइल्स हो, एम्फीबियंस हो, बर्ड्स हो, मैमल्स हो, सबके अंदर एक्टोडर्मल ओरिजिन है। फंक्शन की अभी मैं बात ही नहीं कर रहा। उसी तरीके से अगर हार्ट की बात करूं तो हार्ट जो होता है this is mesodermal in origin, mesodermal in origin, चाहे फिश का हो, चाहे एम्फीबियंस का हो, चाहे अब चलो ठीक है, आप हार्ट के केस में थोड़ा बहुत ये कह सकते हो कि भैया जैसे अगर मैं बात करूं फिश का हार्ट जो होता है, ठीक है, वो पंप करता है कैसा ब्लड, वो पंप करता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। हमारा हार्ट जो है वो ऑक्सीजनेटेड भी पंप करता है, डीऑक्सीजनेटेड भी पंप करता है। लेकिन अगर मैं बात करूं किसकी, फ्रॉग के केस में या एम्फीबियंस के केस में और रेप्टाइल्स के केस में, तो दोनों के अंदर थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है और दोनों के अंदर हार्ट जो है वो मिक्स ब्लड को पंप करता है। ओके, और अगर इसको ब्रॉड लेवल पे देखा जाए तो हार्ट का फंक्शन सिंपल सा क्या है कि ये ब्लड को पंप कर रहा है, तो फंक्शन तो सबके अंदर सेम ही हो गया, ब्लड को पंप करना। अगर आप उसको और स्पेसिफिकली देखोगे, चलो ठीक है मैं मान लेता हूँ कि हाँ भाई ठीक है, फिश के अंदर कैसा ब्लड पंप कर रहा है, डीऑक्सीजनेटेड, हमारे अंदर दोनों करता है, oxygenated as well as deoxygenated, but फिर भी एम्फीबियंस के अंदर और रेप्टाइल्स के अंदर तो सेम ही कर रहा है, मिक्स ब्लड पंप कर रहा है, तो वहां पे फिर होमोलोगस ऑर्गन्स तो ये हुए नहीं, क्योंकि फंक्शन तो सेम हो गया, लेकिन ओरिजिन सबका सेम है, they all are mesodermal in origin. तो मेसोडर्म जर्म लेयर से बने, इसलिए मैं इसको क्या कह रहा हूँ, होमोलोगस ऑर्गन बोल रहा हूँ। अगर आप होमोलोगस ऑर्गन्स देख रहे हैं और अगर आपको कभी कंफ्यूजन होती है कि फंक्शन सेम आ रहा है, तो प्लीज फोकस ऑन ओरिजिन। अगर कॉमन ओरिजिन है और अगर फंक्शन सेम आ भी रहा है कभी कभी, तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी जो होती है it's to check whether the origin is common और डिफरेंट। अगर कॉमन ओरिजिन है तो answer would be the homologous organs, अगर ओरिजिन डिफरेंट है दैट आंसर विल बी अपना होमोलोगस ऑर्गन्स, ठीक है, एनालोगस सॉरी। अच्छा एक और बात, जैसे कि हम लोगों ने बोला कि they have anatomical similar structures, similar anatomical structures, ठीक है, एक मिनट को थोड़ा सा पीछे आते हैं, हाँ यहाँ पे, यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ पे जगह, यहाँ पे जगह नहीं, यहाँ पे, हाँ तो मैंने क्या बोला कि इनका कॉमन ओरिजिन होता है, लेकिन they can perform different function. कैसे डिफरेंट फंक्शन? एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे मान लो function F1, function F2, function F3, function F4। आपको ये देखने को मिल सकता है कि एक कोई ऑर्गेनिज्म है जिसका बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो सेम है बट डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म कर रहा है। जैसे कि अगर यहाँ पे आप देखेंगे four limbs of man, four limbs का मतलब जो हमारे हाथ होते हैं, आगे वाले लिम्स जो होते हैं, ठीक है, तो फोर लिम्स ऑफ मैन उसका स्ट्रक्चर सिमिलर है किसके, फोर लिम्स ऑफ चीते की तरह। एंड वेल का भी अगर आप फोर लिम्ब देखोगे तो उसके अंदर भी आप लोगों को वही बोन्स देखने को मिलती है, ठीक है, जो हमारे अंदर होती है। बैट का भी अगर फोर लिम्ब देखोगे तो उसके अंदर भी आप लोगों को वही बोन्स देखने को मिलती है, कौन सी, जो अपना आ, कौन सी फीमर होती है ना, फी, फी, फीमर, हाँ femur, radius, ulna. Okay, so ये बोन्स देखने को मिलती है। तो बेसिक स्ट्रक्चर सबका सेम है, लेकिन मैन जो होता है वो चीजों को होल्ड करने के लिए, ग्रैब करने के लिए यूज करता है। चीता अपने फोरलिम्स को रन करने के लिए यूज करता है, वेल अपने फोरलिम्स को स्विम करने के लिए यूज करती है, और बैट अपने फोरलिम्ब को फ्लाई करने के लिए यूज करता है। So they have similar structure but they are performing different functions. Okay, तो इस तरीके के evolution को हम क्या कहते हैं? इस तरीके के evolution को हम डाइवर्जेंट evolution भी कहते हैं। ऐसे evolution को हम डाइवर्जेंट evolution भी कहते हैं। सो होमोलोगस ऑर्गन्स रिप्रेजेंट करते हैं डाइवर्जेंट evolution, कि एक ही तरीके के स्ट्रक्चर्स हैं but they are performing different functions, so they represent a divergent evolution. Okay, चलो जी, यहाँ पे लिखा भी हुआ है those organ whose structure और origin is same but functionally different, वो हमारे होमोलोगस ऑर्गन्स कहलाते हैं। Examples whales, bat, cheetah and humans share करते हैं similarities in pattern of bone forelimbs, लेकिन फंक्शंस अलग-अलग है। ठीक है, they all have similar anatomical structures, जैसे कि ह्यूमरस हो गया, अच्छा फीमर, हाँ सही बोला था मैंने, humerus, radius, ulna, radius, ulna, carpals, metacarpals, phalanges, सब कुछ सारी चीजें सेम है, लेकिन फंक्शन अलग-अलग है। Okay, due to adaptation to different need, हमें पकड़ने के लिए नीड है, वेल को स्विम करने की नीड है, तो अलग-अलग तरीके से अडेप्टेशंस हुई हैं। ओके, सो ये रिप्रेजेंट करता है डाइवर्जेंट evolution को, एंड होमोलोगी इंसेस्ट, सॉरी इंडिकेट करता है कॉमन एंसेस्ट्री। तो कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि सबके एंसेस्टर्स जो हैं कॉमन है, बस ये हुआ है कि भाई ठीक है, एक बंदा जो था वो टेरेस्ट्रियल हो गया, एक बंदा वाटर में चला गया, एक बंदा फॉरेस्ट में चला गया, मतलब अलग-अलग हैबिटेट्स में चला गया, तो उसने अपने आप को अलग-अलग तरीके से इवॉल्व कर लिया, बट एंसेस्टर कॉमन रिप्रेजेंट करता है। ओके, एंड जो हमारा हार्ट होता है, हार्ट ऑफ क्या कहते हैं, यहाँ पे मैंने मेंशन करी था, heart of vertebrates and brain, ये भी रिप्रेजेंट करता है what, homologous organs. Thorns of bougainvillea and tendrils of cucurbita, ये भी रिप्रेजेंट करते हैं होमोलोगस ऑर्गन्स। दोनों के दोनों मॉडिफिकेशन है किसका, एक्सिलरी बर्ड का, थॉर्न्स एंड जो एक्सिलरी बर्ड, थॉर्न्स और टेंड्रिल्स दोनों के दोनों किससे बने, एक्सिलरी बर्ड से बने हैं। बट थॉर्न्स जो होते हैं प्रोटेक्शन वगैरह में पार्टिसिपेट करते हैं, एंड टेंड्रिल्स वगैरह जो होते हैं क्लाइंबिंग वगैरह में प्लांट को हेल्प करते हैं, वीक स्टेम्स को। ओके, चलो जी आगे बढ़ते हैं एनालॉगस ऑर्गन्स। अब एनालॉगस ऑर्गन्स के बारे में ज्यादा कुछ समझाने की जरूरत मेरे को लगता नहीं कि है। एनालॉगस ऑर्गन्स जो होते हैं हमारे, वो रिप्रेजेंट करते हैं क्या, <clears throat> वो रिप्रेजेंट करते हैं different origin, different, uh, structures but same functionality. Okay, homology is based on divergent evolution where analogy is based on किसके ऊपर, कन्वर्जेंट evolution. सो यहाँ पे क्या है कि डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं, structure S1, structure S2, structure S3, structure S4, ये सारे के सारे एक कॉमन फंक्शन परफॉर्म करेंगे, दैट इज एफ।
जैसे कि आप सामने देख रहे हैं बटरफ्लाई का विंग है और बैट का विंग है, दोनों का स्ट्रक्चर कंप्लीटली कंप्लीटली डिफरेंट है, बट दोनों के दोनों फ्लाई करने में हेल्प करते हैं। ये रिप्रेजेंट करता है कन्वर्जेंट evolution. इस evolution को हम क्या कहते हैं? कन्वर्जेंट evolution कहते हैं, कन्वर्जेंट evolution. ओके जी, अच्छा एक और एग्जांपल देते हैं। Anatomically not similar structures though they perform similar function. किसका? कन्वर्जेंट evolution का। चीजें कन्वर्ज हो रही हैं, different type of organisms are performing a same function, तो कन्वर्ज हो रहा है, convergent evolution. Eyes of octopus and mammals, इनका बेसिक स्ट्रक्चर डिफरेंट है, okay, but they have a similar function of, मतलब सिमिलर फंक्शन है, एक विजुअल ऑर्गन है या देखने में हेल्प करता है। देख सकते हो दोनों का स्ट्रक्चर काफी डिफरेंट है बट फंक्शन सेम है। अच्छा जी, flippers of penguins and dolphins. Dolphins के फ्लिपर्स में और पेंगुइन्स के फ्लिपर में एनाटॉमिकली देखा जाए तो स्ट्रक्चर्स काफी डिफरेंट है। इसका बोन्स का अरेंजमेंट अलग है, उसका अरेंजमेंट अलग है, बट दोनों के दोनों यूज किस लिए कर रहे हैं? दोनों के दोनों स्विम करने के लिए यूज कर रहे हैं। और अगर डॉल्फिन को मा, माने तो डॉल्फिन हमारा क्या है? एक मैमल है, पेंगुइन एग ले करता है, ठीक है, ये हमारा एव्स में चले जाएगा। दोनों में फर्क है, लेकिन दोनों के दोनों सेम फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। तो ये हमारा कन्वर्जेंट evolution को रिप्रेजेंट करता है। ओके, ये डिफरेंट एंसेस्ट्री को रिप्रेजेंट करता है। ऐसी तरीके से स्वीट पोटैटो जो है एंड पोटैटो, ये स्वीट पोटैटो किसका मॉडिफिकेशन है? रूट का मॉडिफिकेशन है, एंड स्टेम जो है वो सॉरी पोटैटो जो है स्टेम का मॉडिफिकेशन है, बट दोनों के दोनों हमारे वेजिटेबल्स हैं, दोनों के दोनों फूड स्टोर करते हैं, दोनों के दोनों एडिबल हैं, खाने के लिए यूज किए जाते हैं। तो they have a similar function, okay, but origin जो है डिफरेंट है, फंक्शन सिमिलर है। तो एनालॉगस ऑर्गन्स होते हैं हमारे ये वाले, ठीक है। कुछ एविडेंसेस आप लोगों को और देते हैं कि जैसे evidences for vestigial organs, organs present in reduced form and do not perform any function in body are functionally in related animals, ठीक है, बट आर फंक्शनली इन रिलेटेड। तो वेस्टिजियल ऑर्गन्स कौन से होते हैं? ऐसे ऑर्गन्स जो हमारी बॉडी में रिड्यूस फॉर्म में है, लेकिन हमारे जैसे ऑर्गेनिजम्स के अंदर, हमारे रिलेटेड ऑर्गेनिजम्स ऑर्गेनिजम्स के अंदर वो फंक्शनल होते हैं, ठीक है। या remnants of organs complete and functional जो होते हैं हमारे एंसेस्टर्स में। तो ऐसे ऑर्गन्स जो हमारे बॉडी के अंदर रह गए हैं, काम के नहीं है बट वो फंक्शनल थे और कंप्लीट थे किसके अंदर, एंसेस्टर्स के अंदर। जैसे कि सबसे अच्छा एग्जांपल ले सकते हैं वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स का। अपेंडिक्स जो होता है हमारा, कहा जाता है कि it was for digestion of cellulose, या कह सकते हैं पहले हमारे जो एंसेस्टर्स थे ग्रास वगैरह, ग्रीन वेजिटेबल्स, और sorry green material, plant material बहुत खाते थे, उसको उसको डाइजेस्ट करने के लिए अपेंडिक्स वगैरह था। बट अब उसका कोई यूज़ नहीं है क्योंकि हम लोगों की डाइट के अंदर जो ग्रीन प्लांट्स वगैरह है वो काफ़ी कम हो चुके हैं। ओके, निकटेटिंग मेम्ब्रेन जो है, निकटेटिंग मेम्ब्रेन जो है हमारी आंखों के ऊपर एक ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन जो उसमें प्रेजेंट होती है एम्फीबियंस के अंदर, फिशेस के अंदर, ताकि वो पानी के अंदर देख सके। हमें पानी के अंदर इतना जाना नहीं होता, तो हमारे अंदर निकटेटिंग मेम्ब्रेन काफ़ी रिड्यूस्ड है, तो निकटेटिंग मेम्ब्रेन हो गया। मसल्स ऑफ पिना, पिना की मसल्स जो है हमारी है, ठीक है, हम कहते हैं कि पिना जो है वाइब्रेशंस को अंदर की तरफ भेजता है, ठीक है। और हम अब पहले जो आपको याद होगा तो आपने देखा भी होगा कि जो कुछ मैमल्स होते हैं, ठीक है, पहले हम अपने ईयर्स को मूव भी कर पाते थे, अब अपने कानों को मूव भी नहीं कर पाते, तो ये मसल्स ऑफ पिना किसी काम के नहीं है हमारे। वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स किसी काम का नहीं है। कॉकिक्स, कॉकिक्स किसी काम का नहीं है। कॉकिक्स क्या होता है? जो आपका वर्टिब्रल कॉलम है उसका सबसे नीचे वाला जो बोन होता है उसको हम कॉकिक्स कहते हैं, किसी काम का नहीं। इनिशियली प्रेजेंट था, टेल बोन की तरह वो काम करता था, लेकिन हमारे अंदर टेल है ही नहीं, रिड्यूस हो चुकी है, नहीं है कुछ काम का। तो ये ऑर्गन्स भी रिप्रेजेंट करते हैं कि यार कहीं ना कहीं हमारा ओरिजिनेशन उन ऑर्गेनिज्म से हुआ है। निकटेटिंग मेम्ब्रेन जो है उसका रेमिनेंट हमारी आंखों में क्या कर रहा है अगर हम कभी पानी में थे ही नहीं तो। जाहिर सी बात है कि we were at some point of time या we have ancestors at some point of time जो एक्वेटिक हैबिटेट में थे, इसलिए वहां पे निकटेटिंग मेम्ब्रेन देखने को मिल रही है, क्योंकि हमारे अंदर निकटेटिंग मेम्ब्रेन का होना इज कंप्लीटली यूजलेस। क्या कर रही है हमारे अंदर निकटेटिंग मेम्ब्रेन? कोई रोल थोड़ी ना है भाई, हम पानी में थोड़ी ना रह रहे हैं, लेकिन उसका under developed version, rudimentary version आप कह सकते हैं, प्रेजेंट है। तो ये भी रिप्रेजेंट करता है कि भाई ठीक है, हाँ हो सकता है कि यस वी हैव इवॉल्व्ड या this are the evidence of evolutions. Okay, canine teeth ले लीजिए। आपका जो ये कैनाइन टीथ होता है, ये शार्प वाला टीथ, बहुत सारे लोग जो होते हैं उनके अंदर ये टीथ शार्प होता है, बट इसका कोई ऐसा खास रोल है नहीं, क्योंकि हमारी डाइट के अंदर कैनाइन टीथ शार्प इसलिए होते हैं क्योंकि हमारे क्या कहते हैं, सॉरी, क्योंकि पहले लोग जो थे, मतलब कुछ टाइम में हमारे एंसेस्टर्स ने काफ़ी फ्लैश वगैरह भी खाया था, तो शार्प टीथ होते हैं, लेकिन हम इतना फ्लैश वगैरह के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहते हैं, उसकी भी ज़रूरत नहीं है। Body hairs, nipples in males, ठीक है, these all examples, these are all examples of क्या कहते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन्स। थर्ड मोलर, इसकी जरूरत नहीं है। अब हम लोग इतना क्या कहते हैं कुछ वैसा खाना नहीं खाते जिसको काफ़ी क्रश करने की जरूरत पड़ती है, तो थर्ड मोलर की जरूरत नहीं है, बट ये सारे हमारे उसमें आते हैं, ठीक है। So these all are examples of vestigial organs. Okay, so I hope, अच्छा कैनाइन टीथ को अगर वैसे देखा जाए, लॉजिकली देखा जाए तो इट इज़ नॉट वेस्टिजियल, चीज़ों को क्रश वगैरह करने में काम करता है, लेकिन वहाँ पे अगर कैनाइन की जगह इंसीजर होता तो भी हमारा काम चल जाता, ये कहने का मतलब है। ठीक है, चलो जी आगे बढ़ते हैं। एविडेंसेस फ्रॉम एटाविज्म। एटाविज्म भी एक इंपॉर्टेंट टर्म है, आप लोगों के एनसीईआरटी में इसका जिक्र नहीं किया गया है। एटाविज्म क्या होता है? कुछ इंडिविजुअल्स के अंदर ये देखा गया है कि सच करेक्टर्स या कह सकते हो सम करेक्टर्स सडनली रीअपियर करते हैं which were suppose to be present in the ancestors but were lost during course of evolution. Example के तौर पे जैसे मान लो कि टेल जो है, हम कहते हैं कि हम अपना थोड़ा कहीं ना कहीं थोड़ा चिंपैंजीज वगैरह, मंकी, एप्स वगैरह से हम लोगों का evolution हुआ है, तो एप्स के अंदर टेल्स थी, ठीक है, तो वो टेल अगर if by any chance reappear हो जाए तो रीअपीयरेंस ऑफ किसका, reappearance of ancestral characters in present forms, उसी को हम क्या कहते हैं, एटाविज्म कहते हैं। तो मैं ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ना नीट में क्या कहते हैं क्वेश्चन पूछा गया है कि जैसे appearance of tail in newborn baby किसका एग्जांपल है, एटाविज्म का एग्जांपल है। Extra long and pointed canine teeth किसका एग्जांपल है, एटाविज्म का एग्जांपल है। Long and thick body hair भी किसका है, एटाविज्म ही दिखा रहा है। Extra nipples in case of female atavism, क्योंकि पुराने टाइम पे मतलब एंसेस्टर्स में फीमेल के अंदर निपल्स ज़्यादा होते थे। फेरेंजियल गिल स्लिट्स अगर आ जाते हैं तो ये भी एटाविज्म का एग्जाम्पल है कि एंसेस्ट्रल फॉर्म के जब करेक्टर्स रीअपियर करते हैं तो that is what we called atavism. Okay, इसके ऊपर ज़्यादा डिटेल में मत जाना, ये मैंने आप लोगों को दिखाया, it is completely for those students जो नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एज सच एग्जाम में ये पूछा नहीं जाता। ओके, चलो जी, सो यहाँ पे कुछ इमेजेस लगा रखी हैं, एक बार इसको पढ़ लेना, कोई बाकी दिक्कत वाली बात नहीं है, देख लेना। अच्छा, ये जो यहाँ पे मैंने इमेज लगाया है, this is also for those students who are preparing for NEET. Exam में क्वेश्चंस बनते हैं हमारे कि कौन सा ऑर्गेनिज्म किसका कनेक्टिंग लिंक है, है ना, कि जैसे एग्जांपल के तौर पे प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में कनेक्टिंग लिंक कौन है, तो यूग्लीना जो है हमारा, it is connecting link between plants and animals. So ये डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से। वायरस हमारा किसके बीच में लिंक है, तो लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में। नियोप्लीना हमारा किसका लिंक है, तो एनिलीडा और मोलस्कास के बीच में लिंक है नियोप्लीना। पैरीपैटस किसके बीच में लिंक है, एनिलीडा एंड आर्थ्रोपोडस के बीच में। बेलानोग्लोसस कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स के बीच में है। और प्रोटोपेरस किसके बीच में, फिशेस और एम्फीबियंस के बीच में, लंग फिश। आर्कियोप्टेरिस रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच में है। ओके, प्लाटिपस एंड एकाइना रेप्टाइल्स और मैमल्स के बीच में। तो ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं एंड ज़्यादातर ना मैंने देखा है कि आर्काई आर्काइरो आर्कियोप्टेरिक्स का पूछा जाता है, रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच में जो ये लिंक है। नियोप्लीना का पूछा जाता है, एनिलीडा और मोलस्कस का जो है, ठीक है। पैरीपैटस का पूछ लेते हैं, आर्थ्रोपॉड और एनिलीडा वाला। तो ये कुछ तीन चार याद रखना। बेलानोग्लोसस तो याद ही रहेगा, हेमिकॉर्डेट में आता है। हेमिकॉर्डेट हमारा किस में आता है, कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट्स के बीच में आता है, तो उसका याद रहेगा। लंग फिश भी याद रहेगा, फिश और एम्फीबियंस के बीच में, ठीक है। तो प्रोटोपेरस और प्रोटोप्टेरस ये भी याद रख लेना।
इनके एग्जाम में पूछे जाते हैं आप लोगों से चीज़ें। Okay, so evidences from connecting link हो गया हमारा, ठीक है। अब आई गेस हम लोगों ने इस वाले पार्ट के अंदर चार पांच टॉपिक्स कर लिए हैं। आप लोगों के अब कुछ थोड़े बहुत टॉपिक्स और बचे हैं, दैट इज हमारा अडेप्टिव रेडिएशंस, ओके, उसके बाद हम जियोलॉजिकल टाइम पीरियड्स वगैरह के बारे में पढ़ेंगे, ह्यूगो डी व्रीस की म्यूटेशन थ्योरी, हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम और human evolution. चार पांच टॉपिक हम लोगों ने इस वाले पार्ट में पढ़ लिए हैं, चार पांच टॉपिक हम लोग एक पार्ट में और कर लेंगे और आप लोगों को फिर ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक है। आई रिकमेंड यू कि इस लेक्चर को पूरा देखना, अच्छे तरीके से देखना, और दूसरा वाला लेक्चर जो आएगा उसको भी बढ़िया तरीके से देखना, क्योंकि जब तक पूरा नहीं देखोगे तब तक मज़ा नहीं आएगा। और अगर कोई कमी लगती है, कोई परेशानी लगती है कि भैया इस वाले टॉपिक को नेक्स्ट पार्ट में इंक्लूड कर लेना या एक बारी री एक्सप्लेन कर देना, so comment section is always open. कोई और सजेशन हो कि भैया ये दिक्कत लग रही थी हमें, ऐसे करवा देना, तो आप बता सकते हैं, ठीक है। बाकी फीडबैक्स वगैरह डेफिनेटली ओपन है, अच्छा लगे लाइक कर देना, बुरा लगे तो भी क्या कहते हैं कमेंट कर देना, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा बहुत ज़्यादा अच्छा लग जाए तो शेयर कर देना और साथ में नेक्स्ट वाला भी जो पार्ट आएगा वो देख लेना। ओके, सो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट पार्ट में, जो कि आप लोगों को मिलने वाला है। आज कौन सा डे है अपना, वेडनेसडे है ना, तो सेम डे पे ही सेम टाइम पे आएगा, ठीक है। तब तक के लिए bye bye and thank you so much.